उसमें एक बलून रखा हुआ है सामने। जैसे जैसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि बेटा आप मेरे आसपास हो, और मैं बोल रहा हूँ बेटा अगर आप मेरे आसपास हो तो इस बलून को लेफ़्ट करो, इस बलून को राइट करो, तो वहाँ पे बच्चों की स्पिरिट्स जो थी वो मुझे आंसर तो कर रही थी। वहाँ पे दो रशियंस, एक हस्बैंड वाइफ उस ग्रेवयार्ड में जा रहे हैं, एक के हाथ में नाइफ है, एक बंदे ने अपने पूरे सर के बाल हटा रखे हैं, कपड़ा सर पे बांध रखा है, और वो उस नाइफ से अपने हस्बैंड को मतलब लाइक मारेगी।
हाँ जी दोस्तों, स्वागत है नया दिन नया podcast. और आज का podcast है आपके फेवरेट जॉनर का Horror podcast. भाई आप लोग इतना प्यार देते हो Horror podcast को, तो मजबूरन हमें वो ज़्यादा तादाद में लाना पड़ता है और अच्छे अच्छे गेस्ट को ढूंढना भी पड़ता है। और आप ही की फरमाइश थी, कमेंट्स में आपने एक नाम भर दिया था कि भाई Sagar Tiwari भाई को बुलाओ, Sagar Tiwari भाई को बुलाओ, तो हमने भाई बुला ही लिया आज भाई को। और आपकी, आपका हुक्म हमारी सर आंखों पर, तो welcome सागर भाई।
स्वागत है भाई आपका।
क्या हाल है जी आपके?
बढ़िया भाई बढ़िया, आप सुनाओ सब क्या?
बस भाई बढ़िया। और जो ऑफ कैमरा हमारी सागर भाई से जितनी अभी तक बात हुई है, हमें तो बहुत बहुत एक्साइटमेंट अभी से हो रही है कि ये बहुत तगड़ा podcast निकल के आने वाला है, जनता को भी फुल मजा।
वाह।
बिल्कुल बिल्कुल भाई।
तो भाई आ, सबसे पहले ही इस बात से शुरू करते हैं कि आप पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर बने कैसे, उसकी भी एक स्टोरी कुछ थी जो आपने कभी बताई नहीं है जनता को।
हाँ भाई, पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर मैं बचपन में मतलब जैसे कि बहुत लोगों के साथ होया करता है कि लाइट चली जाती है तो लोग छत पे सोया करते थे पहले, तब सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं होती थी।
हम्म।
तो भाई मैं छत पे सो रहा था, उसके बाद ऐसे मेरे दो कज़न ब्रदर थे, मैंने उनसे बोला यार पानी पीने चलना है, अब पानी तो नीचे जाना पड़ेगा उसके लिए। तो भाई जैसे ही हम स्टेयर्स से उतर रहे थे, उतरते टाइम एकदम मेरे सामने ही, मतलब जैसे स्टेयर्स के बिल्कुल सामने ही एक वाइट सी शेडो जो कि बहुत ज़्यादा शाइन कर रही थी। तो जैसे वो शाइन कर रही थी, मेरे दो कज़न ब्रदर एकदम मेरे को धक्का देके ऊपर की तरफ भग गए।
उन्हें भी दिखा वो।
हाँ उन्हें भी दिखा, मतलब ऐसा अकेला बंदा मैं नहीं हूँ जो कहेगा कि भाई वो अकेला मैं ही देख रहा था।
अच्छा।
उन्होंने देखा, उन्होंने मुझे धक्का दे दिया और वो दो भग गए। उनके भगने के बाद भाई मैं भी वापस ऊपर आया। अगले दिन भाई फीवर हीवर हो गया, डर लगने लग गया। घर वालों को बोल रहे, घर वाले मान नहीं रहे। घर वाले कह रहे हैं यहाँ पे भाई साहब तीस बंदे लेटे पड़े हैं, कैसे आ जाएगी कोई चुड़ैल, कैसे आ जाए
तो उस शैडो कुछ आकार था, कुछ ह्यूमन फॉर्म था बस?
भाई। बिल्कुल हाँ बिल्कुल, एक जैसे एक लेडी खड़ी हुई है और उसने पूरी वाइट एक ड्रेस पहनी हुई है और एकदम शाइन कर रही है वो, जैसे लाइटनिंग होती है ना, बहुत ज़्यादा लाइट मार रही है वो चीज़।
हाँ।
उस टाइम आपकी एज क्या थी भाई वैसे?
भाई तब तो मैं होऊंगा करीब तेरह चौदह साल का, तेरह चौदह साल का होऊंगा मैं। तो वो तब से माइंड में एक बार हिट कर गई चीज़, यार ये चीज़ है क्या।
तो धीरे धीरे जैसे ही बढ़ते गए भाई, पढ़ाई वढ़ाई करी हमने, कंप्लीट करी अपनी ग्रेजुएशन। तो वो सवाल मेरे माइंड में चलता रहता था कि यार बचपन में देखा था और मूवियों में भी देखा कई। मूवियों में सबको पता है भाई कि भूत कैसे होते हैं, जो सारे वी एफ एक्स है, जो एक्चुअली में लोगों ने समझ रखे कि वो भूत होते हैं, लेकिन वो रियल भूत होते ही नहीं है, वो तो किसी की इमेजिनेशन है। तो भाई फिर मैंने सोचा कि यार ये जानना है कि इनसे लोग डरते क्यों हैं, ये ऐसी चीज़ है क्या, क्या करती है। तो भाई तब से जुनून सा चढ़ गया कि भाई ये जानना है। फिर पता चला कि ये जो चीज़ें हैं ये होती हैं भूतियाँ जगहों पे। अब भूतियाँ जगह कहाँ होती हैं भाई? फिर लोगों से सुना कि घर जहाँ पे बंद रहते हैं, बड़े बड़े फोर्ट में, बड़े बड़े पहाड़ों पे, नदियों पे। तो भाई फिर शौक चढ़ गया, घुस गए इस फील्ड में।
पर घर वालों ने बो, बोला नहीं कहाँ घुस रहा है भाई ये तो अलग ही फील्ड है इसमें कौन ही घुसता है।
भाई घर घर वालों ने बोला बहुत, घर वालों ने बहुत बोला, कहते भाई शादी नहीं होगी ऐसे तेरी। <laughs> मेरे
<laughs>
बात तो सही गई, बात तो सही गई।
से बोले भाई शादी नहीं होगी तेरी ऐसे, तेरे साथ कोई नहीं रुकेगा।
हाँ।
मैंने कहा मैं सबसे बड़ी जो दिक्कत है ना वो तुम्हारी सोल्व करने जा रहा हूँ, क्योंकि तुम्हारे साथ सबसे ज़्यादा हॉन्टेड एक्सपीरियंस हुए हैं, मतलब घर में बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस हुए हैं। तो पहले मैंने बोला मैं इस चीज़ को ही समझने जा रहा हूँ और मैं इससे अपना भला नहीं करने वाला, इससे मैं दुनियादारी का भला करूँगा और वो आने वाले टाइम में आपको दिखेगा और कुछ हद तक लोगों को दिख भी रहा है। और जैसे कि लोग बोल देते हैं भाई कि ये घर हॉन्टेड है, बस वो बात बोलने से वो पूरा एरिया उस घर से डरता है, वहाँ जाता नहीं है, लेकिन वहाँ कोई जाने की हिम्मत नहीं करता।
हम्म।
तो भाई अपना वही है कि वहीं जाना है, जहाँ बताया ना भूत है, वहीं पहुँचना है, वहाँ देखना है भाई क्या है वहाँ पे। तो भाई वहाँ जाते हैं, इन्वेस्टिगेशन करते हैं, पता चलता है। लेकिन लोगों के लिए भाई पैरानॉर्मल कुछ भी होगा, मतलब मुझे और इन्वेस्टिगेटर का नहीं पता, लेकिन जो पैरानॉर्मल चीज़ है वो मेरे लिए नॉर्मल है अभी इस टाइम पे। मैं बिल्कुल ये बात ठोक के कहता हूँ, मुझे लगता है कि मेरे लिए पैरानॉर्मल कुछ नहीं है। पैरानॉर्मल हॉन्टेड दोनों अलग अलग चीज़ हैं। मेरे लिए पैरानॉर्मल क्या है, जैसे कि मैं भाई लंबी देर माइंस एक बहुत फेमस जगह है, वहाँ पे बताते हैं कि भाई पचास हज़ार लोगों की डेथ हो गई थी उस माइंस के अंदर। तो ऐसा कोई दिल्ली और गुड़गांव का बंदा नहीं है जो यहाँ से जब ट्रैवल ना करता हो और वहाँ रुकता ना हो। और आज तक वहाँ पे मोस्टली मेरे बाद या मेरे से पहले एक इंसान गया ज़रूर है, वो उसका मुझे पता नहीं, लेकिन वहाँ पे नहीं जा पाया जहाँ पे उन पचास हज़ार लोगों की डेथ हो गई थी। तो वहाँ पे लोग, वो एक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस है, वहाँ पे लोग जाते हैं, वहाँ कहते हैं ये बड़ा हॉन्टेड है। लेकिन वहाँ पे बॉलीवुड के भी कई सारी ऐसे गानों की शूटिंग हो रखी है, कई सारे ऐसे इंस्टाग्राम के जो क्रिएटर है वहाँ जाके वीडियोस बनाते हैं। दिन में तो वो बना लेते हैं, लेकिन रात के उनके माइंड में ये एक चीज़ मेकअप हो रखी है कि भाई यहाँ पे ना पचास हज़ार भूतों की प्रेजेंस है। और उसमें से पहला बंदा मैं भी एक ऐसा था कि जब मैं गया था तो मेरे को भी यही लगता था कि यहाँ पे पचास हज़ार भूत भटकते हैं। लेकिन भाई वही धीरे धीरे सीखते हैं, लर्निंग प्रोसेस तो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। तो फिर भाई मैं एक बार वहाँ गया, लॉकडाउन में गया वहाँ पे 2020 में I think, वहाँ पे मैं गया लॉकडाउन में।
लॉकडाउन में कैसे चले गए आप?
भाई भाई अब आप एक वर्ड बड़ा चलता है ना, सिस्टम है तो भाई सिस्टम है।
अच्छा।
<laughs> है पूरा इंडिया में सोर्स है भाई पूरा, मतलब सोर्स है जिस वजह से आज मैं इस फील्ड को कंटिन्यू कर रहा हूँ।
सोर्स है तकड़ी।
तभी मैं आज पूरे इंडिया में इन्वेस्टिगेशन कर सकता हूँ। एक सोर्स मेरे पास एक ऐसी चीज़ है, आप कह लो अच्छे लोगों की ब्लेसिंग भी है और कई लोगों का सपोर्ट भी है। तो भाई मैं लंबी देहर माइंस पहुँचा, मैं और मेरा कैमरामैन, हम सिर्फ दो ही बंदे गए। वहाँ पे हमने पूरा वो कैंप लगाया, टेंट लगाया, वहाँ हमने स्टे किया, रात को रुके। अगले दिन हमने उसे शूट करने की कोशिश करी। मैं वहाँ पे पहुँचा भी, रात को दो बजे पहुँचा हूँ, मतलब चार साढ़े चार किलोमीटर का ट्रैक है। रात को दो बजे हम दो बंदे घूम रहे हैं। मेरे पास मतलब अपनी सेफ्टी के लिए भी चीज़ें थी, वेपन्स थे, तो मैं वो लेके गया। मेरा कैमरामैन के भी हाथ में कुछ ना कुछ था।
क्या वेपन ले गए?
भाई मेरे पास लाइक गन भी है, ऑल इंडिया लाइसेंस है मेरे पास, हाँ बहुत पहले से है, पाँच छः साल हो गए। तो मैं वो भी लेके गया। तो मुझे लगा कि कोई पैंथर आ जाए, या मोस्टली ऐसी जगहों पे ना क्रिमिनल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पे मुझे जो डर था वो सबसे ज़्यादा पैंथर का था, क्योंकि भाई लॉकडाउन में ये जगहों पे कुछ अवेलेबल तो था नहीं, तो सारे जितने जानवर थे वो ऊपर की तरफ आते जा रहे थे। तो भाई मैं वहाँ पे पहुँचा, पहुँचने के बाद मैं, आप मेरी वीडियो देखना, आपको दिखेगा वो कुछ क्लिप्स ऐसी देखोगे आप, तो उसमें देखोगे तो आपको दिखेगा कि वहाँ पे इतनी तेज़ हवा चल रही है। वहाँ पे मैं रास्ता भटक गया, ट्रैक करने के बाद मैं उस माइंस तक पहुँच ही नहीं पाया, मतलब वो मेरी कोशिश फेल हो गई। लेकिन मैंने ये ज़रूर सोच रखा था कि मेरे को यहाँ ज़रूर जाना है, क्योंकि ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे लोग ना कभी पहुँच पाए अब तक, ना कोई हिम्मत करता है वहाँ जाने की। क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि किसी भी हॉन्टेड जगहों पे एक प्रेजेंस, एक गोस्ट की प्रेजेंस हो सकती है, पाँच, एक फैमिली मर सकती है, लेकिन वहाँ पे पचास हज़ार लोगों की आत्माएं हैं, तो वो बहुत बड़ी चीज़ है, ऐसा कहा जाता है।
ऐसा कहा जाता
और एक्चुअली ऐसा है भी, मतलब अगर चलो मैं कहता हूँ पचास नहीं होंगी, बीस हज़ार तो होंगी, इतना फेकनेस तो नहीं हो सकती। तो भाई मैं वहाँ पे गया, वहाँ पे रास्ता भटक गया। आते टाइम मतलब मैंने देखा कि यार अब मैं फ़ेल हो चुका हूँ, मेरे से ये लोकेशन शूट नहीं हो पाएगी। मैं वापस आया, वापस आने के बाद मैंने रास्ते में देखा कि एक गाय की डेड बॉडी उस टाइम पड़ी हुई है मेरी कार के आगे। मतलब जाते टाइम वो नहीं थी कार, मैं जितनी मेरे से कार ले जाई गई मैं उतनी लेके गया, लेकिन आते टाइम देखा मैंने एक कार की डेड बॉडी वहाँ पे पड़ी हुई है, गाय की, सॉरी कार ही कार की कह रहा हूँ, गाय की डेड बॉडी पड़ी हुई है। तो वहाँ पे क्या हुआ भाई, मैंने फिर निकला वहाँ पे, उसको हटाने की कोशिश करी, हम वहाँ से वापस आ गए। तो उसके बाद ये दोबारा भी रिसेंटली मैं उस लोकेशन पे फिर से गया, क्योंकि वो मेरे माइंड में और वो मेरी अब तक की सबसे फेवरेट और एक ऐसी लोकेशन है जिसका मुझे मिथ क्लियर करना था।
और ये अभी कब गए थे?
ये भाई अभी आई थिंक लास्ट मंथ पहले गया था मैं, लास्ट मंथ पहले मैं और वही कैमरामैन हम दोनों वापस गए। वहाँ जाने के बाद जैसे ही हम ट्रैक करके गए, बड़ी मुश्किल से ट्रैक करके गए, तो वहाँ ये पैरानॉर्मल और हॉन्टेड वाली चीज़ें जुड़ती हैं। नॉर्मल वैसे तो मेरे लिए सारी जगह हैं, जहाँ पे भूत है वो जगह मेरे लिए नॉर्मल है।
भाई वैसे दुनिया में काफ़ी जगह ऐसी हैं जिनके बारे में मतलब एस्ट्रोलॉजर्स ना पहले ही प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि ये जगह हॉन्टेड होने वाली है और वहाँ से वहाँ से कोई वापस नहीं आ सकता। जैसे मैं अभी एक ना ये आर्टिकल पढ़ रहा था, अभी अपना 22 जनवरी को जो इनाग्रेशन हुआ था राम मंदिर का, वो एक एस्ट्रोलॉजर ने 2017 में प्रिडिक्ट कर दिया था कि 2024 में इसका इनाग्रेशन होगा। बट अगर देखा जाए तो 2019 में सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था इसका। और तो और भाई मैंने ना एक और चीज़ एक्सपीरियंस करी है, जो हम बात कर रहे हैं एस्ट्रोलॉजर्स प्रेडिक्ट कर लेते हैं, इसी के अराउंड बात हो रही है तो मैं बता दूँ मैंने एक्सपीरियंस की एक चीज़ कि मैं ना स्क्रॉल कर रहा था अपने इंस्टाग्राम पे, तो आजकल एक ऐप है Astrotalk जो बहुत ज़्यादा अपने ना ऐड रन कर रही है, तो वो मैंने डाउनलोड कर ली। तो फिर मैंने कहा चलो बात करता हूँ किसी एस्ट्रोलॉजर से, तो मेरी बात हुई एस्ट्रोलॉजर पल्लवी जी से। तो उन्होंने इससे पहले मैं उनसे कुछ पूछता, उन्होंने ना आगे से ही मुझसे पूछ लिया आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या, टाइम ऑफ बर्थ क्या, तो मैंने उनको बता दिया चलो। तो उन्होंने स्ट्रेट अवे मुझे बता दिया कि तुम कुछ सोशल मीडिया के अराउंड काम करते हो।
अच्छा।
मैंने कहा हाँ, बट मुझे चलो ये फिर नॉर्मल, मुझे फिर भी ये नॉर्मल लगा। तो फिर उन्होंने लेकिन दो चार चीज़ें फिर बाद में मुझे ऐसी बता दी जो मुझे पता है, इन दोनों को पता है या मेरी फैमिली को पता है। मैंने कहा यार ये सही है। तो फिर मैंने बात कंटिन्यू करी और फिर मैंने दो चार क्वेश्चंस ऐसे अपने फ्यूचर के बारे में पूछे उनसे, अपनी फैमिली के बारे में, अपने बारे में, तो बढ़िया था यार वो।
अच्छा।
और भाई सही बताऊँ ना, लाइफ में ना फ्यूचर को लेके ना डाउट आते ही हैं यार। अगर मान लो किसी को रिलेशनशिप में जाना है तो भाई वो उसके बारे में अगर क्वेश्चन पूछ लेगा यार मेरा इस बंदे या इस पार्टनर के साथ मेरा लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चलेगा या नहीं चलेगा, तो बढ़िया ही है अगर तुमको वहाँ से मालूम पड़ जाए। और मैं तो इनफैक्ट ऐसे लोग को भी जानता हूँ जो मानो कि जॉब इंटरव्यूज़ पे जा रहे हैं, चालीस पचास इंटरव्यूज़ दे दिए उन्होंने, लेकिन उनका कन्वर्ट नहीं हो पा रही चीज़ें, तो तुमको वहाँ से बात करके काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं।
हम्म।
अच्छा मैं एक काम करता हूँ, अपनी Astrotalk app का डाउनलोड link डाल देता हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लो और आपको पहली चैट भी वहाँ से फ्री मिल जाएगी। हाँ तो भाई हम कंटिन्यू करते हैं, क्या बात कर रहे थे हम?
आपको क्या फील होता है जो आपको नॉर्मल लगता है? मतलब जैसे हम में से, हम जैसे कोई लोग जाएं तो वहाँ पे हमारे को और आप में क्या डिफरेंस होगा फील होने में, जो हमें अब नॉर्मल लग सकता है आपको नॉर्मल लगता है?
भाई पहली बात तो मैं स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, मैं बहुत ज़्यादा, मेरी शक्ल पे मत जाओ, मैं ये कहता हूँ अपने लोगों व्यूअर्स को भी बोलता हूँ कि भाई मैं तपस्या भी बहुत करता हूँ, मैं पढ़ता बहुत हूँ, मैं रात रात को बैठ के तब भी करता हूँ, क्योंकि मैं अपने आप को स्ट्रांग नहीं रखूँगा तो ये चीज़ें मुझे भी नुकसान पहुँचा सकती हैं। तो भाई वहाँ पे जब मैं गया तो मैंने वहाँ पे ये देखा कि जब कोई जगह बिल्कुल नॉर्मल थी, जैसे मैं रास्ता भटक गया लंबी देर माइंस का, पिछली बार मैं गया था फेल हो गया था, लेकिन सेकंड टाइम मैं गया, लेकिन मैं उस टाइम सही ट्रैक पे जा रहा था, लेकिन वो रास्ता ऐसा है, अगर आप वीडियो देखोगे तो उसमें आपको पता चलेगा मैं बार बार ना अपनी जो जगह थी वो भूल जा रहा था कि मेरे को लग रहा था यार यहाँ जाना है, यहाँ जा रहा हूँ तो एकदम नॉर्मल है, कुछ फील नहीं हो रहा, कोई लंबी लंबी मैं सांसें नहीं ले रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा, कोई आवाज़ें नहीं आ रही। जैसे ही मैं लंबी देर माइंस के आगे बढ़ रहा हूँ भाई मेरा पैर फिसल रहा है, मेरी ब्रीदिंग बहुत ज़्यादा हो रही है और मुझे पैंथर की आवाज़ आ रही है। मतलब आप वीडियो देखोगे उसमें आपको दो आंखें दिख रही हैं क्लियर, उसमें दिख रहा है, और उसमें आप बार बार सुनोगे कि कुछ ना कुछ आवाज़ें आ रही है। मेरा पैर फिसल गया, मेरा पैर फिसल गया तो मेरे कैमरा मैन ने कैमरा छोड़ा और मेरा हाथ पकड़ लिया, क्योंकि ऑलमोस्ट मैं खाई में गिरने वाला था उस टाइम पे, क्योंकि वहाँ पे भाई जा ही नहीं सकते, नॉर्मल बंदा नहीं जा सकता।
अच्छा।
मतलब मैं ये बोलूँगा कि अगर तीस बंदे इकट्ठे होके जाएंगे ना तो उसमें से उनतीस बंदों को सिर्फ ये होगा कि भाई रहन देते हैं। तो वहाँ पे जैसे ही मैं उस लोकेशन पे जाता रहा तब तक मेरे साथ नेगेटिविटी मुझे फील होने लगी। और मेरे को नेगेटिविटी सबसे ज़्यादा जो फील होती है, मतलब काफ़ी लोग इसे झूठ भी बोल सकते हैं, मेरे ना भाई गूज बम्स, मेरे जो रोंगटे हैं ना वो पैरों से लेकर यहाँ पूरी बीयर्ड तक खड़े हो जाते हैं जब कोई नेगेटिविटी मेरे आसपास होती है। लाइक कई जगहों पे जैसे मेरे को फील हो रहा होता है टेक्निकली, जैसे कि कोई मशीन है वो सिर्फ मुझे उसकी एग्जिस्टेंस प्रूफ करती है कि हाँ there is someone, कि यहाँ पे भूत है। लेकिन जो मैं स्पिरिचुअली स्ट्रांग हूँ, जो मैं खुद से फील करता हूँ, तो वो मुझे इस बात का प्रूफ देती है कि भाई तेरे आसपास कोई आत्मा भटक रही है। तो भाई मैं लंबी देर माइंस गया, माइंस में जैसे ही मैंने एंटर किया
आप फाइनली उस स्पॉट पे पहुंच गए।
स्पॉट पे पहुंच गया।
कितने बजे? रात रात हो रही थी तब?
रात ऑलमोस्ट हाँ भाई दो तीन बज गए होंगे, एक डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे ट्रैक करके गए हम। डेढ़ घंटे ट्रैक करने के बाद उस जगह पे पहुँचे। पहुँचने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे ना वहाँ की आत्माएं बार बार ना कंफ्यूज कर रही हैं। वो कंफ्यूज कैसे कर रही हैं, वो मुझे जाने के लिए कह रही हैं कि तू चले जा।
तो ये आपको आवाज़ आ रही है फिर क्या इंडिकेशंस आ रहे हैं क्या?
मैं बताता हूँ, हाँ ये एक तो एक वाइब्रेशन जो मुझे फील हो रही थी कि यहाँ पे कुछ ना कुछ है, वो तो है ही है, वरना आज तक कोई क्यों नहीं जा पाया भाई वहाँ पे, क्यों नहीं हिम्मत कर पाया। दूसरी चीज़ भाई वहाँ पे ये भी हो रही थी कि वहाँ पे मेरे को कुछ ना कुछ दिखाई दे रहा था, ऐसा लग रहा था कि मेरे आसपास कोई भटक रहा है, कोई ना कोई ऐसे, मतलब कोई कोई ना कोई चले जा रहा है, महसूस हो रहा है कि मुझे लग रहा है कोई ना कोई चल रहा है मेरे आसपास।
महसूस हो रहा है आपको।
फिर मेरे को एकदम पैंथर की आंखें दिखी, बिल्कुल येलो आईज दिखी एकदम फटाफट। मैं भगा, मेरा कैमरामैन भगा, हम बिल्कुल एकदम वॉल के बिल्कुल एज में जाके ऐसे खड़े हो गए और मैंने कैमरामैन को लाइक बोल दिया मतलब तैयार रही हो। फिर मुझे लगा कि चल यार कर लेते हैं, क्योंकि यार ये शायद हमारा लास्ट वही है कि इसके बाद हम दोबारा नहीं आ पाएंगे यहाँ पे। फिर मैं सेकंड टाइम दोबारा वही इनिशिएट लेता हूँ, दोबारा उस तरफ जाने का, माइंस की तरफ जाने का। फिर भाई जैसे ही मैं वहाँ पे जाता हूँ, वहाँ जाने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फील होती है।
जब आप वहाँ पे गए वो लोकेशन है कैसी, थोड़ा एक्सप्लेन करो कि
भाई वो लोकेशन जैसे एक, आप कह सकते हो एक महल की तरह है। आप मतलब एक एग्जांपल दूंगा, अगर आप दूर से देखोगे, मैंने एक ड्रोन शॉट भी डाला हुआ है, वो देखोगे एक महल की तरह है दूर से, मतलब काफ़ी लंबे लंबे पिलर्स हैं और नीचे उनका कुछ ऑफिसेज बने हुए जहाँ से वो माइंस को कंट्रोल करते होंगे, और नीचे थोड़ा सा अंडरग्राउंड बेसमेंट टाइप भी है। तो मैं बेसमेंट में भी घुसने की कोशिश कर रहा था, मैं ये सोच रहा था कि मैं उस माइंस के अंदर चले जाऊं, लेकिन मेरा कैमरामैन मना कर रहा है कि भैया यहाँ पे भूत हैं, मत जाओ, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे। माइंस ऑब्वियसली माइंस कितनी बड़ी हो सकती है आप समझ ही सकते हैं। तो भाई मैं कोशिश कर रहा था, लेकिन उन्होंने क्या किया है, उस माइंस को ना वहाँ पे ब्लॉक कर रखा है, वॉल्स लगा रखी हैं। लेकिन वहाँ पे भाई इतनी सारी एनर्जीज थी जो मुझे क्लियर इंडिकेशन दे रही है कि तू भाई यहाँ से चले जा। लेकिन कहीं ना कहीं मैं गॉड से ज़्यादा कनेक्टेड हूँ, जिस वजह से मैं वहाँ रुक रहा हूँ। और मेरा मोटिव यही है कि भाई मेरे को ये जानना है कि लोग यहाँ पे आने से डरते क्यों हैं, क्या है ये माइंस का भाई राज। तो मैंने भाई वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करी, मेरे डिवाइसेस पे बहुत सारे अलग अलग साइंस मुझे मिले। मतलब मैं जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ उसका आंसर मुझे बहुत पहले मिल रहा है, या मैं पूछ भी नहीं रहा हूँ तो उस पर पहले से ही साइन आ रहे हैं।
क्या पूछ रहे थे आप?
लाइक कि यहाँ पे कितने आत्माएं हैं, कौन कौन यहाँ पे है, क्या आप अभी भी एग्जिस्ट कर रहे हो।
भाई थोड़ा ऑडियंस को एक्सप्लेन कर दो जो आपके डिवाइस है वो किस तरीके से वर्क करते हैं, जिनको नहीं पता।
भाई मेरा डिवाइस, हाँ मेरा डिवाइस एक ऐसी चीज़ है, लाइक अभी तक पूरे वर्ल्ड में ऐसा कोई डिवाइस नहीं है जो मैंने खुद असेंबल कराया है। मैंने उसके ऊपर वीडियो भी डाली हुई है। आ, लोग E M F meter, motion sensor, ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, ये कॉमन और बेसिक है। मेरा डिवाइस मैंने अपने अमेरिकन फ्रेंड्स और कैनेडियन फ्रेंड्स की वजह से भाई उस डिवाइस को असेंबल किया है इंडिया में, और वो सारे सेंसर्स मैंने मंगाए थे इंडिया में। उसके अंदर भाई जैसे बैरा बैरोमेट्रिक प्रेशर हो गया, जियोमेट्रिक सेंसर हो गया, जिसमें लाइक जैसे अर्थ में भी कुछ सेंसेशन हो रही होगी ना, लाइक आप चलते हो तो फ्लोर में कुछ ना कुछ सेंसेशन तो होती है, तो भाई वो भी डिटेक्ट करता है। अगर एयर प्रेशर में कोई चेंजेस है, लाइक मैंने ऐसे हाथ हिला दिया तो उसमें भी अगर छोटा सी भी माइनर सी भी डिफरेंसेस हैं, चेंजेस हैं, तो भाई वो भी डिटेक्ट करेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जैसे कि बताते हैं कि गोस्ट ये प्रोड्यूस करते हैं, तो उसे भी डिटेक्ट करेगा। और
जैसे जो यूजुअल डिवाइसेस होते हैं उसमें ऐसा कहते हैं ना कि यहाँ पे अगर तुम इतनी आत्माएं हैं तो तीन लाइटें ब्लिंक हो जाती हैं, तो आपके में कैसे वर्क करता है?
हाँ भाई मेरी एक काइंड ऑफ रिंग लाइट है, और उसमें सेंसर्स लगे हुए हैं। अगर उस सर्कल के अंदर या उसको कोई टच करेगा या उस सेंसर के पास कुछ भी फ्लक्चुएशन होगी एयर की या अर्थ में कुछ भी सेंसेशन होगी तो भाई वो डिटेक्ट कर लेगा और एक टेम्परेचर भी वो डिटेक्ट करता है। तो यूजुअली जितने भी पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर देखे हैं मैंने, वो सिर्फ यही यूज़ करते हैं कि ईएमएफ कर लेते हैं, सेंसर्स कर लेते हैं और मतलब तीन चार डिवाइस यूज़ करते हैं। लेकिन फिर मेरे को लगा कि भाई मुझे ना आगे बहुत जाना है और ये मेरा पैशन है, तो भाई मेरे को इस एडवांस लेवल पे जाना पड़ेगा क्योंकि इंडिया को कोई रिप्रेजेंट नहीं कर रहा आफ्टर गौरव तिवारी सर। तो वहाँ पे मैं वो उस गैजेट का यूज़ कर रहा था, गैजेट का यूज़ कर रहा था, वहाँ पे साइन मिलने लग गए। मुझे पता चल गया कि यहाँ की जो स्पिरिट्स हैं मुझे कंफ्यूज कर रही हैं और हो सकता है मुझे नुकसान भी पहुँचा दें। तभी क्या हुआ, जैसे ही मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ, एकदम पीछे से पैंथर की आवाज़ आती है दहाड़ने की।
फिर से।
हाँ, उसके बाद भाई मैं एकदम आगे की तरफ कूदता हूँ, मैं डिसाइड कर लेता हूँ मैं अब यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन नहीं करूँगा क्योंकि ये एक ऐसा साइन है। अब वो मेरे लिए पैरानॉर्मल भी हो गया क्योंकि जिसे मैं समझ नहीं पाया, भूत होना कॉमन है, मुझे पता है भाई वहाँ पे भूत है, वो मेरे लिए कॉमन है, लेकिन किसी भूत को ना समझ पाना मेरे लिए पैरानॉर्मल है, व्हाट आई बिलीव, और मेरा ये मानना है। तो भाई मैं वहाँ पे गया, मैंने एकदम गैजेट उठाया, बस जैसे ही निकल रहा था, निकलते निकलते मैंने बोला कि भाई बड़ा होशियार रहना पड़ेगा। जैसे उस जगह को मैं छोड़ने को हुआ, मेरा पैर फिसलने लग गया, मेरे फ़ोन की बैटरी डेड, मेरे कैमरे की बैटरी डेड, मेरी लाइट की बैटरी डेड, वो सारी वहाँ पे जितनी बैटरीज थी वो सारी ड्रेन हो गई, उसमें बिल्कुल भाई लाइट नहीं थी। बस अब ये कह सकते हो कि भगवान की ब्लेसिंग कह सकते हो, जिस वजह से मैं उस छोटे से पार्ट को, मतलब एक एक ऐसी वॉल्स हैं, अगर आप इधर इधर मतलब लाइक आपका पैर चले जाएगा तो आप गिर जाओगे वहाँ पे, तो बस उसे क्रॉस कर चुका था मैं। फिर भाई मैं अंधेरे में उस जगह से रुकते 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 वापस रिटर्न आया हूँ। तो वो मेरे लिए पैरानॉर्मल भी हो गया और हॉन्टेड भी हो गया कि जहाँ पे मुझे भी डर लगा। ऐसा नहीं है मुझे डर नहीं लगता, लेकिन ये नहीं है कि मैं लड़ नहीं सकता। लड़ने के लिए मैं वहाँ खड़ा हो सकता था, लेकिन जानवर से नहीं लड़ सकता ना। और दूसरी चीज़ ये भी थी कि मुझे ये लग रहा था कि ये जानवर शायद वो स्पिरिट्स ही क्यों ना हो।
आपको पैंथर की वैसे कुछ वो नहीं दिखी कि पैंथर ही पैंथर खड़ा है वहाँ पे ऐसा कुछ?
हाँ, पैंथर नहीं दिखा, आंखें दिखी और दहाड़ने की आवाजें आई। एक बार मुझे मोमेंट लगी, मैंने आपको बताया भी कि उस टाइम पे कुछ ना कुछ मेरे आसपास चल रहा था। और ये भी भाई इंडिया की सेकंड मोस्ट हॉन्टेड प्लेस है लंबी देर माइंस। लोग लंबी देर माइंस करते हैं, लेकिन मैं वो असली लंबी देर माइंस को शूट करके आया हूँ। तो ये मेरे लिए एक खुद में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। बनने को मैं भी एक्टर बन सकता था, मेरे को सिंगर बनने का बड़ा शौक था, मुंबई शिफ्ट होने का बड़ा शौक था, बहुत सारे का, मैं एक बहुत सॉर्टेड जॉब भी कर रहा था, लेकिन इस टेढ़ी चीज़ को समझने के लिए मैंने इस फील्ड में पैर रख दिया।
भाई लेकिन मानना पड़ेगा आपको, ऐसी लोकेशन पे जाके आप ड्रोन भी उड़ा रहे हो और ड्रोन को उड़ाने में हमें पता है कितना टाइम लगता है, क्या होता है, बंदा डर के भागी जाए वहाँ से।
भाई लेकिन आप ऐसा भी कर सकते हैं, दिन के टाइम वहाँ पहुंच के आराम से रास्ता वास्ता देख के रात को रुक रुक गए ऐसा।
नहीं भाई, वो कहते हैं ना कि किक मुझे उसी में मिलती है कि मैं कभी भी पहले लोकेशन नहीं देखता, मैं लोकेशन के बाहर ही खड़ा होता हूँ। जैसे ही रात के बारह एक दो बजे बजेंगे, और ये जो टाइम दिखाने का, गूगल टाइम दिखाने का ट्रेंड भी है, ये Sagar Tiwari ने भाई स्टार्ट किया था। वरना लोग घड़ी में फ़ोन में टाइम चेंज करके वीडियोस बना लेते थे और बोलते थे कि हम दो बजे भाई एक हॉन्टेड प्लेस पे आ गए हैं। तो I was the one कि जिसने इस ट्रेंड को स्टार्ट किया, जिसने कई लोगों के काम को बंद भी कराया। तो मेरे को वाइब भी उसी में आती है कि जब मैं ऐसी जगह पे जाऊँ जिसके बारे में मुझे खुद ही नहीं पता हो। वरना अगर मैं आपका, जैसे मैंने आपका घर देख लिया, मैं यहाँ पे घूम के चला, मुझे पता होगा यहाँ पे किचन है, यहाँ पे ये है, यहाँ पे वो है, मेरे को वाइब ही नहीं आएगी, मुझे खुद ही फील नहीं होगा। तो मुझे भाई वो एडवेंचर और वो चीज़ों को जानने की जिज्ञासा तभी होती है जब मैं उसमें रात में घुसता हूँ।
भाई वहाँ से वापस आने के बाद कभी ऐसा हुआ कि एक एक दिन बाद या दो दिन बाद आपको बुखार हो रहा है या आपका कुछ भी?
भाई वहाँ पे नहीं हुआ था वो, नहीं वहाँ पे बिल्कुल मैं नॉर्मल था, लेकिन एक ऐसी ही लोकेशन थी जहाँ पे भाई मैं बिल्कुल, मतलब मुझे ऐसा लग रहा था मेरी लाइफ बिल्कुल ख़राब होने वाली है अब।
बताओ ना भाई क्या हुआ था।
ये एक हॉन्टेड स्कूल है और ये यूपी में था। यहाँ पे जैसे वो शेड गिर गई थी, बच्चे पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे बच्चों की डेथ हो गई थी स्कूल में। तो स्कूल में जब डेथ हो गई थी भाई, तो काफ़ी टाइम से वो स्कूल बंद रहा। मुझे वहाँ के प्रिंसिपल ने मेल किया कि सर ऐसे ऐसे हम चाहते हैं कि आप यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करो, जो आप चार्ज करोगे मैं भी आपको दूंगा। तो मैंने बोला यार बच्चों की बात है, पैसा क्यों लेना है, चलते हैं। भाई मैं वहाँ पे गया और वहाँ पे मैं दो बजे, मेरी मेरे को आज भी याद है, मैं दो बजे वहाँ पे रात को घुसा था उस स्कूल में, और वहाँ पे मैंने नेचुरल इन्वेस्टिगेशन करी थी, जिसमें किसी भी मशीन का मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ। उसमें एक बलून रखा हुआ है सामने। जैसे जैसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि बेटा आप मेरे आसपास हो, और मैं बोल रहा हूँ बेटा अगर आप मेरे आसपास हो तो इस बलून को लेफ़्ट करो, इस बलून को राइट करो, तो आप वो वीडियो देखोगे, मतलब वहाँ पे एयर का कोई सोर्स नहीं है उस रूम के अंदर। आप वीडियो देखोगे बिल्कुल वाइड एंगल में वो शूट हो रहा है, बीच में बलून रखा है, जैसे जैसे मैं सवाल पूछ रहा हूँ वैसे वैसे वो बलून मूव हो रहा है। तो वहाँ पे बच्चों की स्पिरिट्स जो थी वो मुझे आंसर तो कर रही थी, लेकिन जैसे ही मैं उस लोकेशन से निकला, उस लोकेशन से निकलने के बाद ही भाई मेरी कार का ब, ब, क्या कहते हैं वो एक्सीडेंट हो गया। जैसे ही एक्सीडेंट करा, मतलब ठीक कराया मैंने उसको, रिपेयर कराया वहाँ से, उसके बाद भाई कार का टायर फट गया। जैसे ही टायर फट गया तो उसके बाद बैटरी ख़राब हो गई। बैटरी ख़राब होने के बाद भाई उसका कैम्बर फट गया। तो मैं कार को चार दिन में लेके आ पाया अब दिल्ली वापस। तो मुझे लगा यार ये हो क्या रहा है। मैं उसके बाद नेक्स्ट डे मैंने बोला कि हनुमान मंदिर चलते हैं, कनॉट प्लेस भाई दिखाते हैं। हनुमान मंदिर गए भाई, जैसे ही मैं लैपटॉप लेके जा रहा था, नया लैपटॉप लिया मैंने, वो कार में रख के गया, वो लैपटॉप की स्क्रीन टूट गई। मतलब लाइक एप्पल का जो मैक प्रो था वो एकदम स्क्रीन टूट गई। मैंने बोला यार ये कुछ हो रहा है, अब मेरे को दिखाना पड़ेगा। तो फिर मेरी तबीयत ख़राब हो गई।
मुझे मेंटली ये लग रहा है कि मेरी लाइफ में कुछ है ही नहीं, मेरे अपने लोग नहीं हैं। मुझे ये लग रहा है कि मेरे आसपास कोई है, मुझे बार बार कोई टच करता रहता है, मुझे ये फील हो रहा है। सपनों में वो स्कूल नज़र आने लग गया, मेरे को ये लगने लगा कि बच्चे वहाँ से आवाज़ मार रहे हैं। मैंने बोला यार ये बड़ा डिस्टर्बिंग सा हो गया भाई, मैंने दस पंद्रह दिन काम ही नहीं किया, मैंने अपने आप को रूम में बंद कर लिया। मेरी माँ मेरे से पूछ रही है कि तू खाना क्यों नहीं खा रहा, मैं बोला खाना खाने का मन नहीं है। मैंने बोला कि वो कह रहे कि चल दोस्तों के साथ चले जा, पार्टी में चले जा, मैं बोला मन ही नहीं है। फिर मेरे घर वालों को थोड़ा सा डाउट हुआ, फिर मेरे घर वालों ने बोला कि भाई तू अपने बाबा के पास जा। फिर आप मानोगे नहीं कि मैं बाबा के पास गया, बाबा के पास जैसे ही पहुंचा उन्होंने छूटते ही मेरे को एकदम बोल दिया कि गाड़ी के टायर फटने लग गए, गाड़ी ख़राब होने लग गई हैं, और क्या कहते हैं कमरे में अपने आप को बंद करके रख लिया तूने। मैं बोला हाँ बाबा। उन बाबा ने भाई ऐसे ऊपर करके देखा, कहते जा अब कुछ हो जाए तो बता दियो। मैं बोला बाबा मुझे डर लगता है कि मैं घर से निकलूँ ना, मतलब एक ऐसा भी लेवल आ गया था कि मेरे को डर लगने लगा कि यार मैं नहीं निकलूँगा अब घर से। तो उन्होंने बोला अब घर से बाहर निकल, जो करना है वो कर। तो मैंने कहा क्या हुआ था? कह रहे बच्चों की आत्मा लग गई थी ना तेरे पीछे। मतलब उनको मैंने कुछ बताया नहीं है, उनको कुछ बताया नहीं है कि क्या हुआ है, कहाँ गया था, क्या किया था, कहाँ था, क्या करता हूँ।
कहाँ गया था क्या?
वो खुद से बोलने लगे कि भाई बच्चों की आत्मा लगी है ना, जा तू ठीक हो गया। मैंने कहा चलो यार ठीक हो जाऊँगा। फिर मैं थोड़े दिन बाद आया, मेरे को लगा यार वो स्कूल की वजह से मैं बड़ा परेशान रहा। भाई मैं उस दोबारा उस स्कूल में गया, मैंने बोला कि नहीं भाई ये, ये इसको सम, इसको करना है, इसको सॉर्ट करना है। दोबारा उस स्कूल में गया, स्कूल में जाके फिर इन्वेस्टिगेशन करी, फिर वहाँ पे बच्चों की स्पिरिट से बात करी, वो मेरे को साइंस मिले सब कुछ।
भाई ये ना थोड़ा डीप में बताओ इस चीज़ को कि जैसे मान लो आपने बच्चों से क्या क्वेश्चन पूछे।
भाई
थोड़ा सिनेरियो एक्सप्लेन करो कि आप क्लासरूम में थे, कहाँ बात कर रहे थे, क्या सीन
हाँ मैं बताता हूँ। मैं क्लासरूम लाइक दो तीन क्लासरूम थे गांव में, आपको पता है कुछ बच्चे दरियों पे पढ़ते हैं और कुछ बच्चों के लिए बेंच थी। तो भाई मैं वहाँ पे बिल्कुल जो सामने ब्लैक बोर्ड था और एकदम फ्लोर था, वहाँ पे बेंचेस नहीं थे, वहाँ पे मैं बैठा हुआ, मैं बच्चों से पूछ रहा था क्या बेटा आप लड़का हो, तो वो
आपको वहाँ वैसे फील हो रहा था कुछ पूरा?
हाँ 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 भाई वहाँ वहाँ पे फिर बताऊँगा सेकंड टाइम मेरे साथ क्या हुआ उसी लोकेशन पे। मैं वहाँ पे पूछ रहा हूँ कि क्या कहते हैं आप यहाँ पे हो, वो कह रहे हैं हाँ जी है। आपने मुझे पहचाना, तो वो ये भी आंसर कर रहे हैं कि हाँ भाई मुझे पता है।
मतलब वो लेफ्ट या राइट कर रहे हैं, बलून ही लेकर गए आप?
नहीं उस टाइम सेकंड टाइम बलून शायद मुझे याद नहीं है, लाइक हाँ बलून भी था और वो भी थे, लाइक फिर वो E M F Meter machines भी थी, क्योंकि मैंने सोचा था कि मैं नेचुरल इन्वेस्टिगेशन ज़रूर करूँ यार, लोगों के माइंड में डाउट होता है ना भाई मशीन झूठ भी बोल सकती है।
machines.
पर ये बलून क्या ये उस बोला जाता है कि भाई ये नेचुरल उसमें आता है कि वो ऐसी एनर्जीज कैच कर लेते हैं, क्योंकि बलून में पहली बार
भाई बलून मतलब मेरे को एक ऐसा एक, एक गैजेट लगता है जिसको आप रॉन्ग प्रूफ नहीं कर सकते। जैसे मैंने एक रूम में वहाँ पे बलून रख दिया, एयर का कोई सोर्स नहीं है, वो मूव होगा ही नहीं भाई, आप दूर से बैठ लो वहाँ पे मूव होगा नहीं अनटिल अनलेस जब तक उसमें कोई प्रेशर नहीं लग रहा होगा।
तो वहाँ पे मैं बोल रहा था कि अगर हो तो आप इस बलून को मूव करो। और वो भाई वो इतना सेंसिटिव चीज़ है, एक बलून इतनी सेंसिटिव चीज़ है, आप उसे हल्की सी फूक मारोगे वो एकदम उड़ने लग जाएगा। तो मुझे लगा कि ये एक मेरा प्रोसेस है, मतलब आप कह सकते हो कि इसे इन्वेस्टिगेट करने का।
और वहाँ विंडो विंडो कुछ नहीं थी जहाँ से हवा आ सकती।
विंडो नहीं थे, एक दो होल ज़रूर थे, लेकिन वो होल ऊपर की तरफ थे, लेकिन बलून बिल्कुल बीच में रखा हुआ था। तो उसमें मतलब आपको क्लियर पता चलेगा वीडियो में देख के कि हाँ वहाँ पे एयर का कोई सोर्स नहीं होगा।
और भाई जब आप फर्स्ट टाइम गए थे तो ऐसी कुछ बात हुई थी कि वो आपके साथ ही आ गए, मतलब आपने वो कॉन्वर्सेशन एंड कैसे करी, या मतलब इन्वेस्टिगेट करने का पर्पस क्या था कि जैसे सबको पता ही है वो हॉन्टेड है, पर आपने जाके वहाँ पे
मतलब ये बताओ कि फिर उसके बाद प्रिंसिपल के बाद के साथ आपकी क्या बात हुई?
मैं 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 बताता हूँ मेरे इन्वेस्टिगेट करने का रीज़न क्या होता है। लोगों का रीज़न होता है उस हॉन्टेड जगह को सिर्फ हॉन्टेड है या नहीं बताना, लेकिन मेरा पर्पज़ ये होता है कि उस हॉन्टेड जगह को बिल्कुल फ्री कर देना कि वहाँ पे लोग जाके रह सकें, उस स्कूल को मैं दोबारा चलवा सकूँ। उस प्रिंसिपल का मेन मोटिव ही यही था मेरे को मेल करने का कि वो स्कूल चलने लग जाए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इतनी बड़ी प्रॉपर्टी है, बच्चों की एजुकेशन वहाँ पे जा रही है, बच्चे बीस किलोमीटर दूर जाते हैं गाँव में पढ़ने। तो सेकेंड टाइम मैं गया, मैंने वहाँ पे सवाल पूछे कि बेटा आपने मेरे पीछे आए थे, तो उन्होंने उस बात का आंसर किया कि भाई मैं आपके पीछे था, मैं आपके साथ था, आप मुझे देख रहे हो, मुझे टच कर सकते हो, तो वो आंसर कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल प्रॉपर भाई। तो उस स्कूल में जब मैंने इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करी तो मुझे पता चल गया कि भाई अब इस स्कूल में स्पिरिट्स एग्जिस्ट कर रही हैं बच्चों की, और बच्चों की जो स्पिरिट होती है ना वो बड़ी मतलब आप कह सकते हो ज़िद्दी होती हैं। आप समझ सकते हो कि जैसे बच्चा एक होता है तो ज़िद्दी होते हैं, किसी को चॉकलेट चाहिए, तो वो भी स्पिरिट्स बिल्कुल ज़िद्दी थी कि वो छोड़ना नहीं चाहती थी उस स्कूल को, क्योंकि आप समझ सकते हो क्योंकि बच्चे ना थोड़े से इमोशनल भी होते हैं और ज़िद्दी भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो वो उस जगह को छोड़ना नहीं चाहते थे। तो भाई मैंने अपने बाबा को बुलाया, और मेरे बाबा कोई ऐसे ही नहीं है कि कोई सोशली बहुत ज़्यादा एक्टिव है, 95 उनकी एज है, जिनके पास मैं जाता हूँ मेरे पास
हाँ। जिनके पास आप गए थे उन्हीं को बुलाया।
95 इयर्स के वो।
95 ईयर्स उनकी एज है, जो बैठे बैठे मुझे बता देते थे कि भाई मैं इस टाइम क्या खा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। तो वो पावर्स मेरे मेरे हिसाब से मैंने आज तक कहीं एक्सपीरियंस नहीं करी। तो उनको मैंने बोला कि मतलब बाबा ऐसी बात है और मैं और आप चलते हैं करते हैं। भाई उस स्कूल में गया मैं, आप मोटिव पूछ रहे थे ना, मोटिव ये था स्कूल में उन बाबा को मैंने दो दिन वहाँ पे लेके गया, रात को मैं उनके पास गया, उनसे पूजा कराई अपने पैसों से, मैंने कोई पैसा नहीं लिया। उस स्कूल को मैंने दोबारा रीओपन कर दिया और उस स्कूल में आज बच्चे पढ़ रहे हैं और उस स्कूल में बच्चे एकदम मतलब लाइक चिल कर रहे हैं, अब आप कह सकते हो। मैंने वीडियो भी डाली है।
तो हवन जो नॉर्मल जो पूजा होती है कि जो नॉर्मल पंडित करते वैसा ही था कुछ अलग था?
नहीं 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 भाई, नॉर्मल पंडित मतलब नॉर्मल पंडित तो यार एक मैं हूँ, मैं हनुमान चालीसा पढ़ूंगा तो उस उसका इफेक्ट बहुत कम होगा। लेकिन एक पंडित हनुमान चालीसा पढ़ेगा उसका ज़्यादा होगा, क्योंकि पंडित डेली सौ सौ बार हनुमान चालीसा पढ़ता है। मतलब एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो वो 95 इयर्स का जो बाबा है वो अगर उस चीज़ को कर रहे होंगे तो उससे कितना ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा होगा।
बट उन उस पूजा के बारे में आप बता सकते हो और उसके बाद उन्होंने कुछ बताया हो कैसे फ्री करा उन्हें?
भाई ये कुछ हाँ मतलब ये थोड़ी सी चीज़ ऐसी है कि इसको बताना थोड़ा सा मतलब मुश्किल भी हो जाएगा, क्योंकि वो कुछ अपनी तंत्र मंत्र विद्या उनके पास सिद्धि है काली माता की, और मतलब आप कह सकते हैं कि वो हनुमान जी से डायरेक्ट बात करते हैं, लेकिन वो कभी फेमस नहीं होना चाहते, ना ही उनका मकसद है, ना ही वो कभी पैसे लेते हैं। जो पैसे लेते हैं वो मैं देता हूँ उनको, क्योंकि भाई ऑब्वियस सी बात है उनको भी आगे अपना फैमिली को देखना है, उनके भी बच्चे हैं।
भाई वैसे ये होते हैं जो एक्चुअल में जेन्युइन होते हैं वो लोग कैमरा के सामने नहीं आते और उनका कुछ मोटिव भी नहीं होता कि मुझे पैसा कमाना है या फिर ऐसा कुछ।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल यार। और मेरा मोटिव जो मैं हमेशा बोलता हूँ पैरानॉर्मल में घुसने का, वो यही है कि मैं हमेशा सिर्फ ये कोशिश करता हूँ कि जो स्पिरिट जो वहाँ पे है जगह, उसको भाई फ्री करूँ, मुक्ति दिलाना मेरा काम है। अब ऐसा नहीं है कि मैं भगवान हूँ, लेकिन ऐसे बाबाओं की हेल्प से मैं इन चीज़ों को करता हूँ और तभी इस फील्ड में मतलब इंटरेस्ट है और नए नए केसेस मेरे पास आते रहते हैं।
भाई अपने कोई और नए केस के बारे में बताओ जहाँ पे आप गए और आपने कुछ ऐसा फील करा हो कि यार वहाँ तो आपकी हवा टाइट हो गई बिल्कुल।
भाई एक ऐसी जगह है उत्तराखंड में, एक भाई लोहा घाट, चंपावत, चंपावत डिस्ट्रिक्ट है और लोहा घाट एक शहर है, उसके ऊपर है एक पहाड़ों के बिल्कुल ऊपर टॉप पे एबॉट माउंट करके। हाँ वो एबॉट माउंट भाई वहाँ की मतलब बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी भी है और वहाँ पे जो हुआ है मतलब मैंने आज तक कभी, और इवन वो वर्ल्ड का भी और इंडिया का भी मोस्ट हॉन्टेड हॉस्पिटल में काउंट होता है।
अच्छा।
और आप एक चीज़ आपने कभी सुनी नहीं होगी कि चर्च भी हॉन्टेड होते हैं, लाइक चर्च के अंदर, मतलब लाइक एक गोवा में चर्च है वो बताते हैं कि हॉन्टेड है, लेकिन अंदर अगर पॉजिटिविटी है तो भाई वो हॉन्टेड क्यों है?
हम्म।
तो वहाँ पे ऐसी तीन चार जगह हैं जो बड़ी हॉन्टेड है। तो उसकी स्टोरी भाई ये है कि वहाँ पे एक ज़माने में मतलब जब ब्रिटिशर्स का टाइम रूल करते थे, वहाँ पे ब्रिटिशर्स रहते थे। वहाँ पे उन्होंने क्या किया कि जब वो ब्रिटिशर्स वहाँ पे जा रहे थे तो कुछ ब्रिटिशर्स वहाँ पे रुक गए क्योंकि उनको वो जगह बड़ी पसंद आई। तो वहाँ पे एक Abbot Mount, Abbot Harold Mount करके एक बंदा था, वो वहाँ पे रुक गया और उसने अपना घर वर बनाया, वहाँ पे कुछ हवेलियाँ बना ली। फिर उसके बाद वहाँ पे उसने एक हॉस्पिटल खोल दिया वहाँ पे कि भाई लोगों की ना फ्री सेवा हो, इलाज हो, लोग यहाँ के गांव के जो परेशान रहते हैं, उसमें कुछ फॉरेनर्स भी थे और जो लोकल कुछ इंडियंस थे वो भी, तो वहाँ पे लोगों को इलाज मिल सके बेसिकली। तो भाई वो हॉस्पिटल चलता रहा कुछ टाइम तक। तो थोड़े टाइम बाद वहाँ पे एक डॉक्टर अपॉइंट हुआ। डॉक्टर का नाम था डॉक्टर मॉरिस, और डॉक्टर मॉरिस का दूसरा नाम था, और पूरे वर्ल्ड में और इंडिया में फेमस है डॉक्टर डेथ, उसको डॉक्टर डेथ बोलते हैं। तो क्या हुआ भाई कि जब वो डॉक्टर अपॉइंट हुआ तो वहाँ पे काफ़ी सारे पेशेंट ठीक ज़रूर होते थे। मतलब ये बड़ा चलता था कि डॉक्टर मॉरिस को दिखाना है, डॉक्टर मॉरिस यहाँ पे रहते हैं, और उनके अंदर बताते थे कि एक जादू है और उनके पास ऐसी कोई पावर्स हैं, कुछ ऐसी एनर्जीज़ हैं जिससे पेशेंट ठीक हो जाते थे। कहते थे कि वो नब्ज़ देख के बताते थे कि वो पेशेंट की मरने की डेट टाइम बता देते थे।
अच्छा।
हाँ, और वो ज़िंदा कर सकते थे कि नहीं कर सकते थे, मतलब वो ठीक हो जाए या नहीं हो पाए, वो भी वो बता देते थे। लेकिन ये चीज़ पूरे गांव में बहुत ज़्यादा फैल गई और लोग वहाँ पे भाई कुछ भी, कोई भी बीमार होता था डॉक्टर मॉरिस के पास जाना है। तो डॉक्टर मॉरिस भाई उनको देखते थे, उनकी नब्ज़ देखते थे और उसको बोलते थे भाई ये पेशेंट दो दिन बाद मर जाएगा, इसको वहाँ ले जा रहा हूँ मैं, कोशिश करूँगा इलाज करने की। मतलब जो भी अलग अलग स्टोरीज हर जगह होंगी, लेकिन जो मेन स्टोरी वो ये है कि वो इलाज करने के लिए उनको एक जगह लेके जाया करते थे। एक उन्होंने अपना वार्ड बना रखा था और उसके बाद भाई वो डॉक्टर उन पेशेंट को एक जगह पे लेके शिफ्ट कर देते थे। उस जगह का नाम होता था मुक्ति कोठरी, जहाँ पे डॉक्टर मॉरिस क्या करता था, लोगों को वहाँ पे मतलब कुछ जैसे डेड बॉडीज़ को वहाँ रखता था, सब क्या ना मतलब लाइक सर्जरी करता था, सबके दिमाग खोलता था और वो ये देखता था कि जब लोगों के हाथ पैर एक जैसे हैं, आंखें एक जैसी हैं, तो लोग सोचते अलग अलग क्यों हैं, आत्मा कहाँ होती है बॉडी में, मतलब उसके अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स वो करता था डेड बॉडीज़ पे।
डेड बॉडीज पे।
देखता था कि एक जिंदा इंसान और एक मरा हुआ इंसान अलग अलग कैसे सोचता है। मतलब वो सोचता था कि मरा हुआ इंसान भी तो सोच सकता है, अगर एक जिंदा इंसान सोच सकता है तो। तो उसके बड़े बड़े अलग अलग एक्सपेरिमेंट होते थे। भाई उसने क्या किया, वहाँ पे बहुत सारी सौ से ज़्यादा लोगों के साथ वो एक्सपेरिमेंट किया
जो मर गए हो।
जो मर गए हैं। और गांव वालों को ये हुआ कि यार ये जो टाइम डेट डिसाइड करता था वो उसकी मतलब बीमारी को लेके डिसाइड नहीं करता था, वो इसलिए डिसाइड करता था क्योंकि नेक्स्ट डे उसको या सेकंड नेक्स्ट डे उसको उसको भाई मारना है और उनके साथ एक्सपेरिमेंट करना है, देखना है कि भाई ये करते क्या हैं, ये हैं क्यों, ये इंसान सोचता कैसे है, इनका दिल कैसे धड़कता है, ये सब कुछ मतलब सारी चीज़ें जो भी उसका प्रोसेस होया करता होगा। उसके बाद दिल्ली से भाई एक डॉक्टर अपॉइंट हुआ काफ़ी साल बाद। लोग गांव में हबड़ा दबड़ी मच गई कि भाई ये डॉक्टर मॉरिस सारे पेशेंटों को अंदर ले जाता है और छोड़ता नहीं है, बताता नहीं है, ऐसा क्या होने लग गया है। क्योंकि स्टार्टिंग में तो वो डॉक्टर मॉरिस ठीक था, लेकिन वो कुछ टाइम बाद जाके डॉक्टर डेथ के नाम से फेमस हो गया। और जब दिल्ली का डॉक्टर अपॉइंट होता है, वहाँ पे जाता है, वो बताता है कि भाई डॉक्टर मॉरिस ये रिसर्च करता था यहाँ पे, अब जो इंसान ज़िंदा था वो उसे बेहोश करके उसके साथ एक्सपेरिमेंट करेगा तो भाई कहीं ना कहीं उसकी आत्माएं भटकेंगी वहाँ पे। तो सौ से ज़्यादा बताते हैं कि वहाँ पे आत्माएं भटकती हैं। और वहाँ पे चर्च भी है, ग्रेवयार्ड भी है और वो हॉस्पिटल भी है। अब पहला स्टेप क्या है? पहला भाई चर्च है। बताते हैं कि डॉक्टर मॉरिस की आत्मा वहाँ पे भटकती है, डॉक्टर डेथ की आत्मा उस चर्च में भटकती है। उस चर्च में मैंने इन्वेस्टिगेशन करी है, वहाँ मुझे साइंस मिले थे।
क्या साइन?
वहाँ पे भी भाई मैं एक ऐसा इक्विपमेंट लेके गया था, वो भी नहीं था, उसमें भी काफ़ी सारे सेंसर्स थे। मैंने क्वेश्चन जब पुटअप करे थे तो वहाँ पे डॉक्टर मॉरिस नहीं था, लेकिन कुछ और स्पिरिट थी, और वो स्पिरिट वो थी जिनके साथ उस ज़माने में एक्सपेरिमेंट हुए हुए थे।
आपने ये पूछा उनसे।
हाँ, फिर सेकंड मैंने इन्वेस्टिगेशन करी, वहाँ पे ग्रेवयार्ड थी, उस ग्रेवयार्ड के पास मैं गया। ग्रेवयार्ड में मैं देख रहा हूँ कि भाई वहाँ पे ना मतलब बड़ी बड़ी ऑब्स दिख रही हैं, ऐसा दिख रहा है, वाइट शेडो दिख रही है। और वो फेमस जगह इसलिए भी है क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा टाइगर और पैंथर मिलते हैं। पैंथर्स बहुत हैं वहाँ पे, मतलब नॉर्मली इंसान नहीं जा सकता भाई वहाँ पे, रात को तो नहीं निकल सकता। और पहले भी मैं वहाँ पे गया था लेकिन हम वापस आ गए थे। और वहाँ पे कुछ फॉरेनर्स ने भी वीडियो बनाई है, जब उन्होंने टेंट लगाया था तो उसके आसपास टाइगर भटक रहे थे।
अच्छा।
हाँ, तो काफ़ी लोग ऐसे भी हैं जो वहाँ पे जाने की कोशिश कर चुके हैं लेकिन कर नहीं पाए। उसके बाद भाई ग्रेवयार्ड के पास गया, वहाँ पे साइन मुझे नहीं मिले, लेकिन मुझे आसपास अपनी नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा फील हो रही थी। सब कुछ दिख रहा था कि भाई कोई शेडो ज़रूर है। अब कई चीज़ें हम कैमरे में रिकॉर्ड नहीं कर सकते, हवा को रिकॉर्ड नहीं कर सकते, महसूस कर सकते हैं। तो वैसी वो चीज़ें मुझे महसूस हो रही थी और दिख भी रही थी, लेकिन कैमरे में रिकॉर्ड नहीं हो रही थी। लेकिन अगर आप मेरी उस वीडियो को देखोगे तो शायद उसमें आपको वो दिखेगा कि एक ऐसी लाइट वहाँ से आ रही है जहाँ से कोई मतलब ही नहीं बनता लाइट आने का। तो उसके बाद भाई मैं उस हॉस्पिटल में गया जहाँ पे एक्चुअली वो एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करता था और शिफ्ट करता था, वो दूसरी जगह थी।
थोड़ा एक्सप्लेन करो कैसा था वो हॉस्पिटल।
भाई मैं बताता हूँ कि वहाँ पे हम ट्रैक करके गए काफ़ी आगे तक, एक किलोमीटर ऑलमोस्ट हमने वहाँ पे ट्रैक किया होगा। आज तक वहाँ पे नॉर्मल इंसान कोई भी नहीं जाता। वहाँ पे हम ट्रैक करके गए, ट्रैक करने के बाद हम झाड़ियों जंगलों के बीच में से निकले। फिर वहाँ पे देखते हैं एक बहुत पुराना, जैसे नहीं जंक यार्ड बना होता है, तो वहाँ पे वो काफ़ी पुराना ऐसा बना हुआ था, बहुत लंबा सा था। और वहाँ पे अलग अलग रूम्स बने हुए थे, जैसे हॉस्पिटल में होते हैं कि भाई ये मेडि मेडिसिन्स यहाँ मिलती होंगी, यहाँ पे डॉक्टर्स होते होंगे, यहाँ पे टेस्ट होया करते होंगे। तो वो काफ़ी बहुत पुराना है और अंग्रेज़ों के टाइम का है वो। I think nineteen fifteen something ऐसा कुछ है, फोर्टी टू फिफ्टीन के बीच में ये।
तो पुरानी अलमारियां, कबर्ड वगैरह, बेड वगैरह सब पड़े हैं वहाँ पे?
मतलब हाँ भाई लॉक लगा हुआ है, काफ़ी जगहों पे लॉक है, बट वो गेट पुराने हैं और वो विंडोज़ पुरानी है एकदम। वहाँ पे दिख रहा है कि यार सब कुछ ऐसा है जो पुराने ज़माने में ही था, कुछ वहाँ पे नया नहीं हुआ। उसके बाद मैंने वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करी। वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करने के बाद मुझे कुछ फील नहीं हुआ, मेरे मशीन्स पे कुछ फील नहीं हुआ, लेकिन मेरे आसपास मुझे ये फील हो रहा था, मेरे पूरे बीएड की जो रोंगटे थे खड़े हो गए, मेरे पैरों के रोंगटे खड़े हो गए, और उस जगह पे मैं हिम्मत नहीं कर पा रहा था कि भाई मैं पूरे हॉस्पिटल को एक बार ऐसे लुक अराउंड कर लूँ, पूरा सर्कल करके ऐसे देख लूँ, घूम के देख लूँ। तो वहाँ पे भाई हिम्मत नहीं हो रही थी मेरी। लेकिन वहाँ का जो एक्सपीरियंस था ना बहुत वियर्ड था मेरे लिए। मुझे लग रहा था कि यार यहाँ पे आना मैंने गलत डिसीज़न लिया है, मेरा डिसीज़न बहुत गलत है यार, मेरे को यहाँ आना नहीं चाहिए था। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि बार बार कोई ना कोई पैंथर आ जाएगा या कोई ना कोई स्पिरिट्स मेरे साथ लग जाएंगी और जिससे मैं शायद ना बच पाऊँ। वो जगह मेरे लिए थी एक ऐसी, क्योंकि वहाँ पे कुछ ब्रिटिशर्स भी मरे थे, कुछ इंडियंस भी मरे थे, तो सबको समझना मुश्किल है। आप एक स्पिरिट से तो डील कर सकते हो, दो से कर सकते हो, लेकिन जब वो पचास सौ से ज़्यादा होंगी तो आप शायद डील नहीं कर सकते हो। तो उस हॉस्पिटल के बाद मैं मुक्ति कोठरी में गया, लेकिन अब वो मुक्ति कोठरी एक जगह है जो वो प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ बन गई हैं, उसको मतलब लोगों ने ले लिया है, हायर कर लिया है, वहाँ पे बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी कोठीज़ बनी हुई हैं। लेकिन अब तक उस जगह पे कोई नहीं जाता, ना ही किसी की हिम्मत होती है।
जिनकी प्रॉपर्टीज है वो तो रहते होंगे उधर।
हाँ भाई, वो हॉस्पिटल वाला एरिया काफ़ी दूर है, वो मुक्ति कोठरी दूर है, चर्च थोड़ा सा पीछे आगे की तरफ है, मतलब ऐसे स्टेप बाय स्टेप है।
हाँ।
हाँ, और जो मुक्ति कोठरी है वो बिल्कुल लेफ्ट में है, बाकी सारी चीज़ एकदम सामने सामने है। तो वहाँ पे भाई कोई हिम्मत नहीं करता जाने की।
आपको ऐसे कोई इंडिकेशंस नहीं मिले कि यार कुछ आवाज़ आ रही है, खिड़की खुल गई या दरवाज़ा बंद हुआ ऐसी चीज़?
भाई चर्च में मिले थे, चर्च में मिले थे, और वो एक्सपीरियंस मेरा एक ऐसे था कि मैंने वहाँ पे जब मैं चर्च की विंडो से देख रहा था तो मैंने किसी को जाते हुए देखा था, लेकिन वो बात मैं ऑन कैमरे नहीं बोल सकता क्योंकि लोगों को लगेगा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ।
अच्छा,
लेकिन वो रिकॉर्ड, क्योंकि मैं चर्च में था, मैं शूट कर रहा था, मतलब कैमरा मैन ऐसे शूट कर रहा है, मैं इधर खड़ा हुआ, मेरे को वो विंडो दिख रही है सामने, और वहाँ से भाई मैंने जाते हुए लोगों को देखा।
वो रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे आप? कितने लोगों को?
हाँ, मतलब दो लोगों को जाते हुए देखा, किसी को जाते हुए देखा मैंने, और उस टाइम पे मुझे लगा कि शायद हो सकता है कोई लोकल बंदा आ गया हो, लेकिन जैसे ही मैंने उस वीडियो को पॉज किया और मैंने बाहर जाके देखा, वहाँ पे कोई भी नहीं था भाई। और उस चीज़ को मैं ऑन कैमरा इसलिए नहीं बोल सकता क्योंकि लोगों को लगेगा व्यूज़ के लिए कर रहा है, झूठ बोल रहा है, लेकिन ये एक्सपीरियंस मैंने किया है। और वहीं से आने के बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मैं तीन दिन आ, आ, क्या कहते हैं, रुद्रपुर में रुका रहा, रुद्रपुर में रुका, एक दिन मैं हल्द्वानी में रुका, और हल्द्वानी के बाद मैंने कोशिश करी एक और घर शूट करने की, और जब वहाँ पे मैं पहुँचा तो मेरे को लगा मेरा कैमरामैन भी बीमार हो गया है। मैं एक और कैमरामैन को बुलाता हूँ, वो एक सरदार था, उसको बड़ा शौक था मेरे पास वीडियोज़ में साथ में चलने का, एक्सपीरियंस करने का। वो भाई हल्द्वानी पहुँच गया। हल्द्वानी के बाद मैं रामनगर चला गया। वहाँ पे एक लाल घर नाम से बड़ा फेमस है, एक रेड हाउस, वहाँ पे बताते हैं किसी ने सुसाइड कर लिया था, उस लड़के की स्पिरिट वहाँ पे घूमती है। एक छोटा सा रूम ही है लेकिन वो बिल्कुल खेतों के बीच में है। तो जैसे ही मैंने उसे इन्वेस्टिगेट किया और उस दिन मैंने ये सोचा कि यार ये लाल घर है, क्यों ना मैं यहाँ पे एक अलग तरीके से शूट करता हूँ। वहाँ पे मैंने ना लाल लाइट जला दी, लाइट के आगे फिल्टर्स लगा लिए और मुझे लगा पूरा रेड थीम होगी और शूट करूँगा। तो जैसे ही हम शूट कर रहे हैं, you won't believe भाई वहाँ पे तीन कैमरे थे उस दिन, दो फ़ोन थे, एक कैमरा था। और जब वो शूट हो रहा था तो मेरे कैमरा मैन ने बोला कि भाई स्क्रीन पूरी रेड हो गई है, एक बार मेरे को ऐसे ऐसे करके बुलाया पीछे से। जैसे ही मैंने देखा वो पूरी स्क्रीन रेड थी कैमरे की और फ़ोन की।
बुला अच्छा।
और जब हमने नेकेड आई से देखा, लाइट को हमने बंद कर दिया, मतलब वाइट लाइट कर दी, तब भी वो रूम हमें रेड दिख रहा था,
कैमरा पे।
कैमरे में भी आंखों से भी भाई वो रेड दिखने लग गया।
अरे!
मैंने बोला ये क्या हो गया। उसी टाइम वो जो सरदार था जो एक्सपीरियंस करने आया था, कह रहा भाई मैं आपके सब बैग वैग उठा लिया करूंगा, सब कुछ कर लिया करूंगा, आप मुझे एक्सपीरियंस करा दो। जैसे ही वो रूम से निकला, उस रूम से उसे वॉमिटिंग होने लग गई, वो गिर गया, फेंट हो गया। उसको उठा के हम रामनगर वाले घर पे लेके गए, जिस लोकल बंदे के यहाँ पे मैंने स्टे किया हुआ था। वहीं से रात को गाड़ी बुक करी, उसको दिल्ली भेजा और वो भाई बारह से तेरह दिन हॉस्पिटलाइज रहा, हॉस्पिटल में रहा वो।
अरे बाप रे।
बताओ।
और इसी से स्टोरी अटैच होती है एक और कि मैंने चलो ये तो एक्सपीरियंस किया, वहाँ पे ये तो पता चल गया कुछ था, लाल घर भी था, लाल चीज़ें हो रही थी। और भाई मतलब मैं इससे ज़्यादा बड़ी बात नहीं बोलूँगा कि मेरा चैनल ना चले, मेरा करियर ना बने, अगर मैं इस बात को झूठ बोलूँ तो। मैं भाई ग्वालियर गया, ग्वालियर में मेरा कैमरामैन, एक लड़की भी मेरी कैमरामैन है, वो भी मेरे साथ हॉन्टेड वीडियो शूट करती है। तो उसको मैं ये स्टोरी बता रहा था, तो वो स्नैपचैट पे ऐसे फ़ोन पे फ़िल्टर यूज़ कर रही थी और मैं ऐसे लाल घर की स्टोरी बता रहा था, भाई उसका फ़ोन रेड हो गया ये स्टोरी बताते बताते, उसने फ़ोन फेंक दिया। सोचो वो स्टोरी मैं ग्वालियर में उसे, हाँ फ़ोन की स्क्रीन रेड हो गई और वो स्नैपचैट खोल रही थी, मेरे साथ फ़ोटो ले रही थी, लाइक मेरे साथ तीन चार लोग और थे, मैं उसे स्टोरी बता रहा था, लड़की का नाम निधि है, और उस लड़की ने फ़ोन फेंक दिया।
फ़ोन की स्क्रीन रेड हो गई।
अरे भाई
भाई वो एक ऐसा एक्सपीरियंस, सॉरी वो एक ऐसा एक्सपीरियंस था कि मैं यार हिल गया। मैंने बोला एक छोटी सी जगह, तो कई बार भाई एक छोटी सी जगह भी इतनी हॉन्टेड हो सकती है ना, आप अंदाज़ा नहीं लगा
अपने फ़ोन की स्क्रीन देख रहा वो।
हमारी तो नहीं हुई अभी।
<laughs> चलो अच्छा है नहीं हुई भाई और क्या।
हाँ बच गए।
भाई। तो वो बड़ा एक अलग एक्सपीरियंस था। मैंने बोला यार एक घर था वहाँ पे, चलो ये चीज़ें हुई। तो फिर वो सरदार से मैंने पूछा कभी चलना है, कह रहा भैया मेरी माँ ने कसम दे के बोल दिया कि आज के बाद ना, आज के बाद Sagar tiwari के साथ दिख मत जाइयो।
<laughs>
भाई वो बंदा आज तक फ़ोन नहीं करता, बर्थडे पे विश करता है, सिर्फ ये बोलता है भाई हैप्पी बर्थडे लेकिन मिलूंगा नहीं। <laughs> मैंने बोला यार ये भी बड़ी अलग चीज़ है। मैंने मिलने कह रहा नहीं भाई आप जैसे बंदे के साथ नहीं मिलना, कह रहा आप तो हमेशा ऐसी जगह ले जाते हो जहाँ बंदा मरे ही मरे, बचने के कोई चांस ही नहीं है।
तो मैंने बोला भाई फील्ड ये चूज़ करी है।
भाई जब आप उस रूम से बाहर आए तब आपको सब नॉर्मल दिख रहा है जब।
हाँ मुझे सब नॉर्मल दिख रहा था, लेकिन मेरी चेस्ट में पेन हो रहा था। बट मैंने तब तक, मैं भाई तब तक नहीं मानता जब तक मेरे साथ कुछ ज़्यादा ना फील हो, मुझे एक्सपीरियंस ना हो। तो वो चीज़ मेरे साथ वहाँ पे हुई और वही चीज़, ऐसी ही सेम चीज़ मेरे साथ कहीं और हुई थी। तो जस आ, मैं आ, एक काली नदी है यूपी में बड़ी फेमस है, वहाँ पे काफ़ी सारी डेड बॉडीज़ मतलब लाइक लोग जला देते हैं नदियों के पास, लोगों के पास वहाँ पे क्रिमिनेशन ग्राउंड नहीं होते हैं। तो भाई उसने वहाँ पे एक मेरे फ्रेंड ने मेरे को मैसेज किया कि भाई यहाँ पे ना रिचुअल करके देखते हैं, हॉन्टेड रिचुअल। भाई रात को मैं गेम होती है, ऑल दो आई मतलब मैं बिलीव नहीं करता था इन चीज़ों में।
मतलब जो गेम टाइप होता है हाँ।
तो वहाँ पे मैंने उस गेम को करने के लिए, रिचुअल को स्टार्ट करने के लिए रात को गया। वहाँ पे बोन्स थी, बोन्स भी साथ में रखी हुई हैं, पता नहीं किस किस की थी, इंसान की भी थी, जानवर की भी थी। वो रिचुअल किया, देखा वहाँ पे मुझे कुछ फील नहीं हुआ, लेकिन मुझे जैसे ही मैंने उस जगह को मैंने छोड़ा तभी मुझे लगा मेरे पीछे कोई चल रहा है। भाई मेरे सर में इतना दर्द, चेस्ट में इतना पेन, और वो पेन भाई मेरे से बर्दाश्त नहीं हो रहा। और मेरे होम टाउन के पास ही है, बारह तेरह किलोमीटर दूर था। तो वो मेरे से पेन बर्दाश्त नहीं हुआ, मैं अपने घर पे जाके सो गया। अब मेरे पास घर पे थे चार लड़के, तो एक मेरा कैमरामैन था, एक भाई मैं अपना शेफ़ लेके गया था क्योंकि मेरे घर में कोई रहता नहीं। ऑल्दो मेरा खुद का घर हॉन्टेड है वैसे तो, वो बहुत बड़ा कोठी सी है, तो वहाँ पे कोई रहता नहीं है। तो वो वहाँ पे था, एक मेरे गांव का लोकल बंदा था। रात को भाई हम सो रहे, जैसी मतलब लाइक गांव में हमारी खाटे, जो हम खाटों पे सोते हैं, तो खाटे थी भाई, दो बंदे रूम में सो रहे थे, दो बंदे बाहर सो रहे थे। तो मैं फ़ोन चला रहा था, मेरे एक फ्रेंड का फ़ोन आ रखा था यूएस से, मैं उससे वीडियो कॉल पे बातें कर रहा था शूट करने के तीन बजे के अराउंड। तो भाई जैसे ही मैं वहाँ पे शूट कर रहा था, तो नहीं, जैसे ही मैं उससे बात कर रहा था वीडियो कॉल पे, तो उसी टाइम पे मेरा कैमरा मैन मेरे को कह रहा कह रहा कि सर कुछ आवाज़ आ रही है आपको? मैंने कहा नहीं। फिर मैंने सुना, मैंने कहा हाँ कुछ आवाज़ आई जा रही है। मैंने एकदम अपने फ्रेंड का फ़ोन काटा, मैंने तू फ़ोन काट भाई, मैं एक मिनट देखता हूँ कुछ आवाज़ आई जा रही है। और मेरा घर भी ऐसा है बिल्कुल कोने में है, मतलब उसके बाद सिर्फ हमारे फार्म फार्म्स हैं।
क्या आवाज़ आ रही थी?
मतलब जैसे कोई ऐसे नहीं आप मतलब आपको कोई ना कोई नॉक कर रहा है, तो मुझे लगा हो सकता है मेरी विंडो, शायद कोई विंडो खुली रह गई हो, कुछ इस वजह से आवाज़ आ
अच्छा।
आवाज़ आ रही है रैंडम आवाज़।
रही हो, हाँ रैंडम आवाज़ हो। फिर उसके बाद उसने दोबारा बोला कि आवाज़ आ रही है। मैंने कहा यार चल एक बार देखते हैं। तो भाई जैसे ही मैंने अपनी खटिया छोड़ी, खटिया छोड़ने के बाद मैं गया विंडोज़ को सारी चेक करने, अपने पूरे घर में घूमा। मेरे घर में अकेले घूमने में बंदे की फट जाए, ऐसा है वो घर।
अच्छा।
हाँ, तो जैसे ही उसको छोड़ा, कि भाई तू भी जाके चेक करके आ, मैं भी चेक कर लेता हूँ। देखा सब नॉर्मल है। जब मैं सोने लग गया, वो बंदा सोने लग गया, तो तीसरा बंदा जो बाहर बैठा हुआ था वो कह रहा है कि सागर भाई, सागर भाई कोई यहाँ पे है। मैंने क्या हुआ? कह रहा मेरे आसपास से कोई घूम रहा है, कोई बार बार मेरे को टैप करे जा रहा है। मैंने बोला यार ये क्या बात हुई। अब यार एक बंदा झूठ बोल सकता है, मैं भी शायद उसको डराने के लिए झूठ बोल सकता हूँ, लेकिन तीसरा बंदा भी आके मेरे को बोल रहा है। फिर तीसरा बंदा भाई मेरे पास ही आके मेरे पास ही सो गया। फिर बचा गांव वाला बंदा। अब गांव वाले बंदे बताते हैं बड़े स्ट्रांग होते हैं, कहते हैं कि गांव का बंदा डरता नहीं है, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है, गांव के बंदे तो सबसे ज़्यादा डरते हैं। वो गांव का बंदा रात को आया, उसने छूटते ही हम उठ नहीं रहे थे, सो गए, उस बंदे ने हमारे ऊपर पानी डाल दिया कि भैया यहाँ पे कुछ है, ऊपर छत पे औरत चल रही है, मैंने परछाई देखी है, छन छन की आवाज़ आई जा रही है। जैसे ही भाई मैंने देखा, मैंने बोला यार, मैंने तू पानी क्यों डाला, मैंने उसको सुनाई थोड़ी सी। उसके बाद उसने मेरे को बोला कि नहीं भाई आप देखो एक बार चल के। भाई
ऐसे भी तो उठा सकता था भाई, उठ जाओ पर
अरे भाई हम उठ नहीं रहे होंगे ना, क्योंकि टायर्ड हो गए थे, शूट करके आए थे, वो करके आए थे, रिचुअल करके आए थे हॉन्टेड जगह से।
भाई रिचुअल के बारे में भी बताना इसके बाद कि क्या था।
गांव वालों को ये नहीं पता होता ना भाई कैसे कैसे किसको ट्रीट करना है। गांव वाला बंदा तो अपने तरीके से सोचता
अच्छा नहीं उठ रहा, आने दो, ये ले ये ले।
ले मग्गा।
है। अब कई गांव के बंदे ऐसे भी बुलाते हैं भाई नहीं सामने वाला सुन रहा पीछे से पत्थर फेंक देते हैं, हाँ भाई सुन ले आवाज मार रहे थे।
हाँ हाँ हाँ।
तो वो बंदे ने थोड़ा सा ऐसे पानी लेके पानी फेंक दिया। अब भाई पूरे घर में ढूंढा, कुछ नहीं हो रहा। उस टाइम पे मेरे साथ क्या हुआ कि उस गांव वाले बंदे ने मेरे को बोला कि हमारे गांव में ये माना जाता है कि अगर आपके घर के आसपास चुड़ैल है और घूम रही है। उसने क्या किया, हमारी सारी स्लीपर्स ली और सारी उल्टी करके रख दी। मैंने इसका मतलब क्या है, तब मैं ये इन्वेस्टिगेशन करता था। कह रहा इससे कहा, कहा जाता है कि भाई जब चप्पलें उल्टी कर देते तो कोई नेगेटिविटी आसपास नहीं घूमती। मैंने कहा ये तो बड़ा अलग लॉजिक है यार। मैंने कहा चल करके देख ले। उसने भाई करके देखा,
भाई वैसे तो उल्टा कहा जाता है कि भाई चप्पल उल्टी नहीं सीधी कर कर दिया करो जब भी उल्टी होती है, ये नॉर्मली घर पे कहा जाता है हमारा।
वो अपशगुन, वो अपशगुन, वो अपशगुन कहा जाता है अक्सर कि अगर उल्टी चप्पल है तो वो अपशगुन है।
वो अपशगुन हो जाता है। लेकिन भाई वो अपशगुन को उसने और ज़्यादा कर दिया, तो उसने चारों की चप्पलें उल्टी कर दी है। तो भाई जैसे उसने वो किया, थोड़ी देर बाद हम सो गए। लेकिन सोने के बाद मुझे रात को सपना आया, मेरा कैमरामैन भी जानता है मेरे को, मतलब ये तीन चीज़ें एक साथ मेरे साथ हो रही हैं कि मैं रात को सोया हूँ, मैंने उसी टाइम पे एक सपना देखा है कि एक लेडी है जो मेरा पैर पकड़ के मुझे खींच के ले जा रही है। और जैसे ही मैं उस टाइम पे उठा हूँ चार बजे, मेरी बॉडी में पेन हो रहा है, मेरे पैरों में भी पेन हो रहा है। तो मुझे लगा बुरा सपना होगा भाई। तो जैसे ही उस सपने को देखने के बाद वो मॉर्निंग पूरी होती है, हम उठते हैं, मैं ट्यूबवेल पे नहाने जाता हूँ। ट्यूबवेल पे जब नहाने पहुँचता हूँ तो मेरा कैमरामैन बोलता है भाई आपके पैरों में आपके काफ के पास फिंगर के प्रिंट कैसे हैं।
और
और
मैं भाई ऐसे देखता हूँ भाई कि मतलब ये चीज़ ना कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं नहीं, मैं भूल जाता हूँ या कुछ ऐसा हो जाता है और ना ही मैं बता सकता हूँ, क्योंकि भाई मैं बताऊंगा बंदा बोल दे भाई झूठ बोल रहा है।
क्या बात कर रहे हो?
भाई फिंगर के प्रिंट्स मेरी काफ पे थे और पाँच दिन तो मैं गांव में था, ऐसा भी कोई नहीं कह सकता भाई कि कोई लड़की ने पैर मार हाथ मार दिया हो, <laughs> किसी लड़की ने टांगे पकड़ ली हो मेरी। तो भाई मैंने देखा, मैंने लगा क्या यार ये हुआ क्या है। फिर अगले दिन सुबह सुबह गांव वालों से पूछा, उन्होंने बोला ये जो तेरे घर के साथ में इतना बड़ा पेड़ है ना, इस पे ही चुड़ैल घूमती है, यहाँ पे एक औरत ने सुसाइड कर लिया था गांव में, अपने आप को लटका लिया था। तो मैंने बोला, मैंने यार आपने आज तक बात नहीं बताई है। वो फिर वो कहते हैं यार ये तो सबको पता है, हमें लगा तुझे पता होगी। तो मेरा उसकी जो डालियाँ हैं वो मेरे छत के ऊपर आती हैं, तो मुझे लगा हो सकता है भाई ये ऐसी चीज़ें हो सकती।
और वो पेड़ का पीपल का पेड़ ऐसा कुछ पेड़।
भाई वो नीम का पेड़ है और वहाँ पे भी मतलब वहाँ पे भी कुछ ना कुछ लोग पूजा वूजा करके रखते हैं। मुझे नहीं पता था ये लोग पूजा क्यों करते हैं, मेरे को लगा होगा भाई यहाँ पे गांव वाले करते होंगे पूजा, लेकिन कोई भी दिवाली होली कुछ भी ऐसी टाइम पे लोग वहाँ पे पूजा करते हैं, सिंदूर लगाते हैं और चूड़ियाँ वूड़ियाँ रखते हैं। तो मुझे लगा, फिर मेरे को उन्होंने बताया कि भाई हम उसको शांत करने के लिए लगाते हैं। मैंने बोला मुझे क्यों नहीं पता यार, मैं ठीक करता इसको।
हाँ।
<laughs> तो कहते नहीं भैया ये किसी के काबू में नहीं आती।
भाई आप ये भी तो बता रहे थे कि आपकी फैमिली में भी कुछ था।
अच्छा हाँ, मतलब
भाई उससे पहले मैं थोड़ा जानना चाहता हूँ रिचुअल में क्या करा था आपने हड्डी वड्डी से?
भाई ऐसे हड्डियाँ रख दी थी, लेमन रख दिए थे, सिंदूर रख दिया था और कुछ मंत्र थे जो मुझे याद नहीं है, संस्कृत में मंत्र थे। उससे बताते हैं कि स्पिरिट आपके आसपास आ जाती है और आपको वो फील कराएगी कि आपके बिल्कुल आसपास है, साथ में, और आपको टच करेगी वो,
पर हार्म नहीं करेगी।
पर हार्म नहीं करेगी। लेकिन क्या पता भाई कोई गारंटी कर भी सकती है।
कर भी सकती है कोई नेगेटिव।
ज़्यादा ताकतवर आ गई।
लेकिन हाँ, लेकिन भाई मैं हमेशा से यही बोलता हूँ कि स्पिरिचुअली मैं इतना ज़्यादा स्ट्रांग हूँ ना कि मैं इतनी लोकेशंस पे गया हूँ, शुरू में मान सकता हूँ मेरे साथ एक दो चीज़ें हुई, लेकिन आज तक टचवुड ऐसी चीज़ें मेरे साथ कभी भी नहीं हुई। और मैं किसी के पास जाता भी हूँ तब भी उनको पॉजिटिविटी फील होती है कि भाई ये बंदा बड़ा पॉजिटिव है, ये है वो है। क्योंकि मैं सब टेक्निकली नहीं देखता भाई, टेक्निकली तो सब देख रहे हैं, टेक्निकली सब सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। अब मैं जाऊंगा, कुछ फेक मशीन्स भी हो सकती हैं कि भाई टेक्निकली लोग बता देते हैं आपके घर में भूत है, वीडियोस भी बना लेते हैं, क्योंकि सेंसर के आप पास से हाथ हिला दोगे तो भी भाई सेंसर चलने लग जाता है।
हम्म। हम्म।
हम भाई स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा चीज़ें उस चीज़ को देखते हैं।
भाई वो बताओ फैमिली वाला फैमिली में क्या हो रखा है आपकी?
फैमिली में भाई आ, मतलब ऐसा था, मेरी एक मौसी जी थी, अभी उनकी last to last year I think death हुई है। तो बचपन में मेरी मदर और मेरी मौसी, मतलब दो तीन मौसी और मेरी मदर साथ में रहा करते थे।
तो क्या होता था भाई कि घर के पास ना सांप घूमा करते थे, स्नेक घूमा करते थे।
अच्छा।
हाँ भाई खाना बना रहे हैं तो पुराने ज़माने में भाई मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि हम बहुत रिच फैमिली से थे, जो मिट्टी के घर बनते हैं ऐसे घर थे, छप्पर जो बने होते थे ऐसे घर थे, ऐसे ही होते हैं गाँव में। तो भाई ऐसा घर था, वो कुछ सामान निकालते थे तो वहाँ से सांप निकल जाता था, कभी कपड़े निकालने गए तो वहाँ से सांप निकल जाते थे। मेरी मौसी स्कूल जा रही होती थी मदर के साथ तो सांप आगे पीछे चलने लग जाते थे। तो ये भाई कंटिन्यूसली ना काफ़ी टाइम तक होता रहा।
और काटते नहीं थे वैसे।
काटते नहीं थे, मतलब जैसे वो पास आ जाते थे तो भग जाते थे। तो क्या होता था कि भाई वो सांप थोड़े टाइम बाद घर वालों ने, मेरे नाना नानी ने, मेरे मामा मामी ने देखा कि हमारे सामने जो पेड़ है ना बहुत बड़ा शीशम का, शीशम का था या नी, नीम का था, ऐसे कुछ था, उस पेड़ पे भाई सांप ही सांप थे बहुत सारे, वो पूरे ऐसे ऐसे लपटे हुए रहते थे उसमें। तो वो भाई घर वालों को डाउट हुआ कि भाई हमारे घर में ही और हमारे घर के सामने ही सांप क्यों आए इतने ज़्यादा। तो उसके बाद क्या हुआ कि जैसे ही घर वालों ने डिसाइड किया कि यार पता करते हैं क्या होता है, तो वो जो बीन वीन बजाने वाले, एक ना यूपी में कहावत है डांक बजाते हैं। डांक बजाने का मतलब ये होता है कि उससे जो डांक बजाने से ना जो सांप है वो सामने आ जाता है, और किसी के अंदर अगर किसी को सांप ने काटा है तो वो उसको ठीक भी करते हैं वो डांक बजाने वाले।
अच्छा।
तो भाई बड़ी मुश्किल से मेरे घर वालों ने ढूंढ ढांड के पता करके उसको बुलाया कि भाई ये ऐसा क्यों होता है। तो जब मेरी मौसी स्कूल में ही थी, होंगी fourth third fourth fifth class में होंगी, तो जब उन्होंने वो डांक वांक बजाई, देखा कि भाई मेरी मौसी जैसे सांप स्नेक मूव नहीं करता वो ऐसे ऐसे होने लग गई।
अच्छा।
मौसी लिटरली।
मौसी, हाँ लेटी भाई, सगी मौसी, मैं तो हैरान होता हूँ ये बात सोच के, वो ऐसे ऐसे होने लग गई और वो चिल्ला रही हैं और वो बार बार ऐसे रोल हो ही जा रही हैं पूरी ज़मीन पे, मिट्टी पे। तो भाई मैं एकदम मतलब मेरे तो घर वालों ने मुझे ये कहानी सुनाई, मेरी मदर थी, तो मैंने बोला यार अब घर वाले किसी को क्यों झूठ बोलेंगे, और मौसी की कहानी है तो भाई वो तो बिल्कुल झूठी नहीं होगी। तो क्या हुआ फिर जैसे ही वो हुआ थोड़ी देर बाद मेरी मासी ने एक अलग सी वॉइस निकाली और वो वॉइस मतलब जैसे किसी की टंग ट्विस्ट होती है वो ऐसे ही तुतला के बोलने लग गई। मतलब एक होता है हम बोलते हैं ना कि भाई एक औरत की आवाज़ आ रही होगी बड़ी तेज़ तेज़, आदमी की आ रही हो, लेकिन वो तुतला के बोल रही थी उस टाइम पे, वो बड़ी अलग सी स्टोरी थी। तो उन्होंने बोला कि भाई उनसे उसके अंदर वो आत्मा वात्मा आई उसकी सांप की जो भी उन्होंने किया प्रोसेस, तो उन्होंने बोला कि भाई तू इनको छोड़ता क्यों नहीं है, इनके पीछे आता क्यों है। फिर वो उसकी बैक स्टोरी बताते हैं कि भाई ये पिछले जन्म में जो इनका पिछला जन्म था वो किसी शेड्यूल कास्ट की फैमिली में इन्होंने बर्थ लिया था। तो मेरे मम्मी पापा और मैं जा रहे थे, मतलब ये बात सांप बोल रहा है और मेरी मौसी के मुंह से निकल रही है ये बातें कि हम जा रहे थे तो इन्होंने खेलते खेलते पत्थर से इन सारे सब लोगों ने उनको मेरे पापा और मम्मी को मार दिया था, सांपों को।
सांपों को। ओ।
तो कह रहे मैं बदला लेने आया हूँ, मैं बदला लेते रहूँगा, ये ये आवाज़ पिछले जन्म का बदला लेके रहूँगा।
मतलब पिछले जन्म का बदला ले रहा
और बताया कि इस बार ये ब्राह्मण फैमिली में इन्होंने बर्थ लिया है, लेकिन ये जीने की हकदार नहीं है। और अगर आप मेरी मौसी को, मतलब अब फ़ोटो तो मेरे पास होगी, तो आप देखोगे ना उनकी आंखें बड़ी डिफरेंट हैं, बहुत डिफरेंट हैं। लेकिन बाकी सबको देखोगे बड़े नॉर्मल है, उनकी आंखों में एक अलग सा स्पार्क है, एकदम आंखें जैसे स्नेक की होती है वैसी हैं। उनका एक पैर भाई पूरा ब्लू रहता है, ब्लू रहता है, हाँ मतलब ब्लू रहता था थोड़ा थोड़ा।
अच्छा।
और बदला ले वो क्यों रहा है? क्योंकि उन्होंने इस बार भी जन्म लिया है, उस जन्म में तो उनको मार दिया था सांप ने, हाँ तभी तो वो इस जन्म में दोबारा आई, मतलब दूसरा जन्म लिया उन्होंने।
अच्छा।
उसके बाद भाई जब उनसे पूछा कि अब करना क्या है, कैसे ठीक होंगे, तो भाई उसने बताया कि 101 पंडित को खाना खिला के आओ, हरिद्वार जाओ और इसको डुबकी दिला के आओ, तो जाके मैं माफ़ करूँगा। बड़ी मुश्किल से, पहले तो उसने बोला मैं तो मारूंगा मारूंगा, लेकिन फिर उसके बाद भाई मेरे घर वाले इतने समझदार भी कह लो या कुछ भी कह लो कि पहुंच गए, एक खेत बेच दिया, खेत बेचने के बाद 101 लोगों को खाना खिला दिया, क्योंकि भाई पुराने ज़माने में आज से 80 साल 90 साल पहले खाना खिलाना भी बड़ा मुश्किल होया करता था, घर चल जाए वही बड़ी बात होती थी। तो उन्होंने भाई वो खेत बेचा, उसके बाद वो 101 लोगों को खाना खिला दिया। थोड़े दिन बाद मेरी नानी, वो मेरी नानी मौसी को पकड़ के दोबारा पूछने लगी कि तेरी आवाज़ में फिर से क्या हो गया। फिर दोबारा उनको बुलाया, फिर पूछा कि भाई ये क्या हो रहा है। तो भाई जब दोबारा वो आया, उनके अंदर वो स्पिरिट आई, वो कह रही है कि भाई तुम गए तो थे, लेकिन जिस बस में तुम सारे लोग गए थे, फैमिली मेम्बर्स गए थे, मुझे लेके क्यों नहीं गए, मुझे बुलाया क्यों नहीं? ऐसी उसकी आवाज़ थी। और वो बोल रहा है मुझे लेके साथ क्यों नहीं गए, तुमने मुझे इनवाइट क्यों नहीं किया, दोबारा जाओ, मुझे बुलाओ, मुझे लेके जाओ और मैं जाऊंगा।
अरे।
और फिर दोबारा 101 लोगों को खाना खिलाओ। भाई ज़मीन बिक गई थी घर की।
अरे।
है। मतलब मौ, मतलब मौसी जो है वो नहीं गई थी तो इस बार वो कह रहा है कि मुझे लेके जाओ मैं उनमें जाऊंगा।
हाँ, क्योंकि वो खाना वाना खिला के आगे, मतलब मौसी तो गई थी, लेकिन एक इनविटेशन होता है ना,
अच्छा अच्छा वो
मतलब सांप मौसी की बॉडी में आके कह रहा है कि तुमने मुझे इनवाइट क्यों नहीं किया?
वो आप क्यों नहीं किया कि भाई मुझे लेके क्यों नहीं गए तुम। फिर भाई लेके गए, ज़मीन बेच दी। फिर जाके उसके बाद मौसी थोड़ा सा नॉर्मल हुई, सांप वाप नॉर्मल हुए, पेड़ों से सांप हट गए, सब कुछ हो गया। लेकिन मौसी की आंखें, मौसी का पैर थोड़ा सा ब्लूइश रहता था और मेरी मौसी चल नहीं पाती थी। जिस जन्म में पुनर् लाइक पिछले जन्म में जिस लेग पे उनके काटा था, उसने बताया भी था, और वही लेग उनका वर्क नहीं करता था ढंग से। तो भाई उनके बच्चे भी नहीं हुए, उनकी लाइफ बड़ी अलग ही निकली।
अरे बाप।
और फिर भी थोड़े टाइम पहले उनकी डेथ भी हो गई। मतलब जीवन में उनको सुख ही नहीं मिल पाया, आप ये कह सकते हैं।
हम्म।
बाकी ये भी एक ऐसी
भाई एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है आपके साथ कि आप इंडिया के बाहर भी होकर आए हो, मतलब इंडिया में तो आपने पूरा कोने कोने नाप ही दिए, आप रशिया में गए हो भाई। मैं चाहता हूँ वहाँ का क्या कॉन्सेप्ट है, ज़रा कुछ बताओ, वहाँ क्या एक्सपीरियंस था।
इसका कंसेप्ट ये था और एक मोटिव भी था भाई कि इंडिया के भूतों की प्रॉब्लम तो मैं समझ गया हूँ। आप कह सकते हैं कि कोई घर से परेशान था, किसी को मुक्ति चाहिए थी, किसी की विशेष फुलफिल नहीं हुई थी, ये जो कॉमन रीज़न, किसी की अनसर्टेन डेथ हो गई, तो ये आज तक के सारे रीजंस मुझे जो मोस्टली मिले हैं।
किसी की अनटाइमली डेथ हो गई। हम्म।
तो मेरा भाई शुरू से ये था, जब मैंने इस पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन को प्रोफेशनली स्टार्ट कर दिया, तो मेरे को ये था कि यार इंडिया को रिप्रेजेंट करना है, क्योंकि बाहर की कंट्री के लोगों की ना एक अलग वैल्यू होती है, गवर्नमेंट उन्हें बहुत सपोर्ट करती है, एक तो सपोर्ट नहीं है यहाँ पे। तो मैं रशिया गया भाई, मेरे को ये था कि वहाँ के भूत क्या चाहते हैं भाई, रशियन भूत क्या चाहते होंगे।
तो भाई वहाँ इन्वेस्टिगेट करने गए वहाँ और गए भी और गए भी रशिया।
छः हजार रुपये। छः हजार।
भाई ये तो छः हज़ार तो नहीं, वहाँ तो हमारे छः लाख लग गए थे इस इन्वेस्टिगेशन को करने में, आप कह लो।
<laughs>
तो भाई वहाँ पे मैं गया, मेरे को शुरू से था कि यार बाहर के घोस्ट क्या चाहते हैं यार, ये क्या सोचते होंगे, इनके जो मतलब सोचने का, एग्जिस्ट करने का रीज़न क्या होता होगा। यहाँ की एग्जिस्टेंस तो पता चल गई इंडिया वालों की, इनके भूतों का पता है मुझे, ये इनको यही चाहिए, लेकिन बाहर के भूत क्या चाहते हैं। तो भाई मैं वहाँ पे गया था एक, मतलब करी तो मैंने वहाँ तीन चार लोकेशन है रशिया में। वहाँ पे भाई मैं गया था, एक फाइव लाख ग्रेवयार्ड्स हैं रशिया में।
अच्छा।
ये जगह है त्वेर के पास, मतलब मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग के बीच में एक जगह पड़ती है त्वेर, और वहाँ पे सबसे ज़्यादा बियर मिलते हैं बताते हैं। तो उस जगह पे भाई बताते हैं कि रात को कोई उस रोड को भी क्रॉस नहीं करता। अगर आप उस रोड पे जाओगे तो आपको पाँच लाख ग्रेवयार्ड बहुत बड़ी चीज़ होती है, बहुत बहुत बड़ा रास्ता है वो। तो भाई मैं अपने वहाँ लोकल फ्रेंड्स के साथ गया, उनको मैंने इनवाइट किया, मैंने भाई मेरे साथ चलना पड़ेगा क्योंकि ये जगह तो जानी है, क्योंकि उन्होंने मेरे को बताया कि इस ग्रेवयार्ड के पास लोगों लोग ना घोस्ट को चलते हुए देखते हैं, लोगों को रोड पे आत्माएं नज़र आती हैं और आवाज़ें आती हैं, पुलिस भी वहाँ पे घूमती नहीं है भाई। तो वहाँ पे उन्होंने कार स्टॉप करी, कार स्टॉप करने के बाद भाई मैं सीधा ग्रेवयार्ड के अंदर चला गया। अब मैं वहाँ गया हूँ, वहाँ जाने के बाद भाई मुझे स्मेल आ रही है, बहुत ज़्यादा स्मेल आ रही थी, और ग्रेवयार्ड भी एक नहीं थी भाई, हज़ारों थी, और गलती से मेर, मेरा पैर भी उन पे पड़ रहा था क्योंकि अंधेरा बहुत था, जंगलों के बीच में था। तो भाई जब मैं वहाँ गया, देखा, वो लोग मुझे फ़ोन कर रहे हैं, वो भाई घबरा गए क्योंकि मैं दस मिनट तक तो अंदर ही था, जहाँ पे इंसान नहीं है, नहीं जाते, दिन में भले ही चले जाएं लेकिन रात को कोई हिम्मत नहीं करता वहाँ पे, क्योंकि पुलिस ही नहीं जाती उस जगह पे। भाई वहाँ पे मैं इन्वेस्टिगेशन करने के लिए फिर मैंने वहाँ के लोकल पर्सन को बुलाया कि भाई ये ट्रांसलेट करेगा, क्योंकि भाई वो तो रशियन ही समझेंगे। तो भाई वो ट्रांसलेट कर रहा है, ऑल्दो मुझे वहाँ पे ये चीज़ नहीं मिली कि वहाँ पे कोई स्पिरिट है उस टाइम पे, क्योंकि इनके साथ एक और भाई ऐसी चीज़ है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई भी घोस्ट स्पिरिट अपनी एग्जिस्टेंस आपको उस टाइम पे प्रूव करे ही करे। हो सकता है आज नहीं करना चाहती, सेकंड टाइम करे, क्योंकि नॉर्मली भी होता है ना, मैं आपको बोलूँ यार मेरे साथ यहाँ चल रहे, आप मना कर दोगे, मैं फिर दूसरे दिन आपको अप्रोच करूँगा भाई मेरे साथ चल ले यहाँ पे, तो बोलोगे चल यार इसने कल बोला था तो चल लेते हैं। तो ये भी रीज़न हो सकता है। लेकिन वहाँ पे एक नेगेटिविटी, मैं अकेला बंदा नहीं हूँ बताने वाला, पूरा रशिया और पूरा त्वेर जानता है कि वहाँ पे भाई घोस्ट भटकते हैं। लेकिन वहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज़ होती है वो है ब्लैक मैजिक।
अच्छा।
हाँ भाई, वहाँ तो सबसे ज़्यादा करते हैं।
वहाँ भी करते हैं लोग ब्लैक,
इंडिया में तो लोग ब्लैक मैजिक क्या कर रहे हैं, वहाँ के जो ब्लैक मैजिक करते हैं आप तो भाई सो अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो।
वहाँ का भी सेम रिचुअल है जैसे यहाँ है,
भाई सेम रिचुअल तो मैंने यहाँ पे बहुत बड़े घटिया से देखे हैं, लेकिन वहाँ का रिचुअल जो मैंने देखा है वो मैंने शायद कभी देखा ही नहीं है। मैं आपको वीडियोस भी शेयर करूँगा, आप ये वीडियोस देखना, आपको पता चल रहा होगा कि वहाँ पे एक हस्बैंड वाइफ दोनों साथ में जा रहे हैं उस ग्रेवयार्ड में। ये रियल वीडियो है जो पुलिस वालों ने वहाँ पे पकड़ा, क्योंकि लाइट जल रही थी और दूर पुलिस तो रहती है लेकिन उस ग्रेवयार्ड के आसपास नहीं रहती। वहाँ पे दो रशियंस, एक हस्बैंड वाइफ उस ग्रेवयार्ड में जा रहे हैं, एक के हाथ में नाइफ है, एक बंदे ने अपने पूरे सर के बाल हटा रखे हैं, कपड़ा सर पे बांध रखा है, और वो उस नाइफ से अपने हस्बैंड को मतलब लाइक मारेगी, वो नाइफ और चाकू उसमें घुसेड़ देगी। और वो कहते हैं कि जब वो उसकी बलि ले लेगी अपने हस्बैंड की, तब वो जो चाहती है तब उसकी इच्छा वैसे पूरी होगी।
अच्छा।
ये उनका एक पैटर्न है, आप कह सकते हो।
और हस्बैंड जा भी रहा है।
हस्बैंड जा रहा है भाई, आप वीडियो देखना, उसमें हस्बैंड मतलब पूरा तैयार है, वहाँ पे उन्होंने भेड़िए भी, गोट पकड़ रखी है और एक दो जानवर लेके जाते हैं। अगर आप देखोगे, मैं आपको वीडियोस दिखा रहा हूँ, आप देखना, इसमें चाकू अलग अलग है, चाकू के ऊपर गोस्ट की पिक्चर बनी हुई है, मतलब बहुत डिफरेंट है, बहुत अलग ही एक, जैसे हर जगह कल्चर अलग होता है तो उनका ब्लैक मैजिक करने का भी पैटर्न बहुत डिफरेंट है। और वहाँ पे बताते हैं कि मोस्टली लोग ब्लैक मैजिक करने आते हैं और सबसे ज़्यादा ग्रेवयार्ड के ऊपर रख के बंदे अपने आप को मारते हैं।
खुद को।
हाँ, कहते हैं कि उनकी विशेष तभी पूरी होंगी जब वो ऐसे सेक्रीफाइस करेंगे।
तो ये मतलब जैसे हस्बैंड को एक तरीके से उसने कंट्रोल कर लिया कि वो उसके साथ जा रहा है और मरने को तैयार है कि भाई हाँ तू मार ले।
भाई यही तो यही तो ब्लैक मैजिक करने का उनका पागलपन है।
तो जो बंदे और, और ये जो बंदे खुद को मारते हैं तो वो वो जान से नहीं मारते अपने आप को, तो विशेष क्या पूरी करेंगे फिर जब मर ही गए?
नहीं, जान से ही मारते हैं भाई। कुछ होगा भाई, उनका थॉट प्रोसेस अलग है। कहते हैं ना कि भाई अब जैसे कई जगहों पे बोलते हैं कि अपने आप को मार लो हमें जन्नत नसीब होगी, ऐसी बातें बोलते हैं।
हम्म।
तो भाई वो अपने आप को मारते हैं तो उसके बाद उन्हें लगता है जो वो चाहते हैं। कुछ लोग इसलिए भी मारते हैं कि वो हेवन में डायरेक्ट चले जाए, हेवन में एंटर कर दें।
क्योंकि कई लोगों को ऐसा लगता है कि भाई हमने बहुत बुरे कर्म कर रखे हैं, अब हमें हेवन चाहिए और हेवन पाने का शायद ये एक सिंपल वे है, तरीका है।
यही एक तरीका है। हम्म।
तो भाई रशिया में इस तरह की चीज़ें सबसे ज़्यादा होती हैं। मतलब लाइक ये बहुत अलग एक्सपीरियंस था। मैंने वहाँ पे ऐसी चीज़ें देखी, वहाँ पे नाइफ़ पड़े हुए थे। जब मेरे ट्रांसलेटर ने, मतलब वो फ्रेंड ही था मेरा, उसने मुझे बताया कि भैया देखो ये नाइफ़ पड़ा हुआ है यहाँ पे, लोग यहाँ पे रस्सियाँ बांध के आते हैं, लोग यहाँ पे लाइक बकरियों को बांध के ले आते हैं, कोई डॉग को लेके आता है, उनका सर काटते हैं और उसके बाद वहाँ पे रखते हैं और फिर वो फिर वो रिचुअल करते हैं जो एक्चुअली करते होंगे। मुझे नहीं पता वो प्रोसेस क्या है, लेकिन प्रोसेस में ये सब होता है, ये मुझे पता है कि ये सारी चीज़ें होती हैं।
भाई आपको कोई दिख जाता करता हुआ यार,
भाई अगर मेरे को दिख जाता तो मैं सच में पकड़ लेता जाके, क्योंकि मुझे बड़ा शौक है, मैंने आपको बताया कि मैं टेढ़े रास्ते बहुत अपनाता हूँ।
कोई आप पे चला देता चक्कू छुरी।
कोई बात नहीं भाई, अब ए, तो भाई हम फिर कहते हैं ना, हम भी यूपी वाले हैं भाई, तो हमें भी <laughs> हम भी किसी से डरते नहीं है
और वो तो बोलता भी रशियन है, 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 है।
भाई वहां तो अपना वेपन भी नहीं था आपके पास।
भाई। भाई वेपन नहीं था, लेकिन इतने कमज़ोर नहीं है भाई कि डर जाएं।
हाँ।
अगर कमज़ोर होते और ये सब चीज़ें सोचते तो आज इस फील्ड में नहीं होते, क्योंकि पूरे इंडिया में ऐसी ऐसी जगहों पे रात को भाई जेलों में भी बंद रहे हैं, पुलिस वालों ने भी पकड़ा है, मारे भी हैं, पिटे भी हैं, सब कुछ किया है।
हाँ।
इस फील्ड में घुसना कोई आसान बात नहीं है भाई। लोग, हाँ, अगर कोई फेक वीडियोस बनानी है that is a different thing भाई, क्या आप कहीं भी किसी भी ग्राउंड में वीडियो बना दो, खेतों में वीडियो बना दो, लाइक बहुत सारे लोग बनाते
बहुत से पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर ये कर रहे हैं, फेक वीडियोस बना रहे हैं।
भाई। उनको ना पैसा कमाना है, मुझे इज्जत कमानी है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये चीज़ें ना भाई हटानी है लोगों के माइंड से। और दूसरी बात ये है कि भाई इंडिया को रिप्रेजेंट करना है यार। ऑल्दो मेरा भी मन करता है भाई, मैं भी गाने लिख के बैठा हूँ कि मैं भी अपने गाने निकाल लूँ, इतना ठीक ठाक तो दिखते हैं हम भी कि गाने निकाल लें, कभी कुछ कर लें, बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। मैं दुबई भी रहा, मेरे को था वहाँ पे भी इन्वेस्टिगेशन करूँगा, मैं दुबई सेटल होने के लिए भी गया, लेकिन मैं वापस आ गया। मेरे दिल ने गवाही नहीं दी, मैं अपना पैशन कैसे छोड़ दूँ।
और भाई वो कॉन्सेप्ट भी पता चला जैसे यहाँ के भूतों का तो है कि भाई इच्छा पूरी नहीं हुई या ये नहीं हुई तो वहाँ के उनका क्या इशू रहता है?
उनका भाई मतलब एक्चुअली मैंने इतना डीपली स्टडी नहीं किया, लेकिन वहाँ पे जो मुझे बताया गया वो ये होता है कि भाई वो गोस्ट सबसे ज़्यादा ना अटैक करने के उसमें रहते हैं। बाहर के भूतों में ये है कि वो अटैक ही करना चाहते हैं, वो हमेशा किसी को खुश नहीं देखना चाहते, हमेशा एग्रेशन में रहते हैं, हमेशा सबको एग्जिस्टेंस अपनी प्रूव कराएंगे। क्योंकि आपने बहुत सारी वीडियोस में भी देखा होगा कि मोस्टली फॉरेन की वीडियोस में कुछ ना कुछ टेबल हिल रही होती है, आवाज़ें आ रही होती हैं। ये चीज़ें इंडिया में नहीं होती इतनी ज़्यादा।
वैसे भाई इंडिया में भी होती हैं, मतलब अपनी एग्जिस्टेंस तो प्रूफ कराते हैं ऐसे नेगेटिव एनर्जी।
प्रूव कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि भाई सोफा ही हिल गया, टेबल ही हिल गई। आपने देखी होंगी फॉरेन की वीडियोस, उसमें टेबलें हिल जाती हैं।
मैं नहीं देखी थी भाई, एक व्हील चेयर थी उस पर कोई बैठा नहीं होता और एक बंदा वीडियो बना रहा है गेट पे से और वो थोड़ी देर में अपने आप उसकी तरफ ऐसे चल के आती है और वो फटके उसकी एकदम भाग के जाता है वो दूसरी तरफ।
हाँ हाँ, तो ये इंडिया में ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसी वीडियोस मेरे पास एक भी है, मैंने पहले भी शेयर करी हुई हैं। अमेरिका में मेरी एक फ्रेंड रहती थी, वो उसको बड़ा शौक था भाई ये ऐसी ना चीज़ों को मतलब देखने का। उसके जितना भी मतलब लाइक बाहर घर के बाहर का जो ग्राउंड था, पार्किंग यार्ड था, वहाँ पे वो ना ऐसी एक्टिविटी को बहुत फील करती थी। तो वो मुझे वहाँ से वीडियोस भेजती थी, उसमें भाई कोई वाइट शेडो दिख रही है इंसान की पूरी, कोई वाइट शेडो घूम रही है। और उसने मेरे से एक वीडियो शेयर करी है, शायद उस पर आप भी बिलीव ना करो, लेकिन भाई ये फैक्ट और ये सच है कि वो लेडी का डॉग ना बाग कर रहा है और जैसे ही वो विंडो के कर्टन, विंडो के पास जो कर्टन्स को ऐसे मूव कर रही है और वहीं पे वो जब अपने फ़ोन को ले जा रही है वीडियो रिकॉर्ड करते करते कि कुत्ता भौंक क्यों रहा है, तो सामने दिख रहा है भाई पूरी एलियन शेप में वहाँ पे कोई खड़ा हुआ है। वो वीडियो मैं आपको दिखा दूंगा।
वो लगा देंगे इस पे यहाँ पे ना।
हाँ लगा देना और आप दिखाना भाई, आप खुद नहीं बताओगे एडिटिंग है, बड़े बड़े एडिटर भी बोलते हैं कि अगर ये फेक वीडियो। और एक भाई एक सत्तर सिक्सटी मतलब like sixty fifty five sixty around उसकी एज है, वो क्या एडिटिंग करेगी ऑलरेडी, उसको क्या ज़रूरत है।
वैसे उसने डाली हुई है वो फोटो वीडियो।
मेरे पे भेजी हुई है, मेरे को दिखा, मेरे पास है वो वीडियो। तो भाई ऐसी चीज़ें हैं। तो बाहर क्या है, बाहर एग्जिस्टेंस सबसे ज़्यादा प्रूफ होती है और वो शो भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है, कुछ नहीं बोलते। यहाँ पे हम इमोशनल बहुत है ना, यहाँ के गोस्ट
यहाँ पे तो जबरदस्ती बुलवाना पड़ता है भाई, क्या चाहती है तू, क्यों जा
इमोशनल बहुत है ना, गोस्ट इमोशनल बहुत है भाई, बहुत इमोशनल ही है
भाई जैसे लोग होके वो गुजरते हैं वैसे ही उनका नेचर होता है। बाहर के लोग थोड़े लोनली, थोड़े बोल्ड ज़्यादा होते हैं, उन्हें किसी से मतलब नहीं होता।
हाँ भाई इमोशनल नहीं होते बाहर के लोग, बाहर के लोग इतने इमोशनल नहीं होते, वहाँ के, यहाँ के इमोशनल बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ के नहीं हैं। तो बहुत मतलब टू द पॉइंट चीज़ें करते हैं, समझ रहे हो। आंसर देना है तो देना है भाई, देना भी कैसे कि टेबल ही हिला देनी है, ऐसी चीज़ें होती हैं। तो बाहर का कंसेप्ट भाई ये था मेरा जानने का, अभी भी स्टिल गोइंग प्रोसेस है, अभी भी मैं लर्न भी कर रहा हूँ
तो अभी कहाँ कहाँ का कहाँ जाने की प्लानिंग है?
भाई। मैं अभी आ, मेरा मतलब लाइक मैं कनाडा जाऊँगा, तो कनाडा में बहुत सारी हॉन्टेड प्लेसेस हैं।
थाईलैंड भी तो बता रहे थे वहां भी हो क्या रखे हैं।
थाईलैंड में भाई हाँ एक मतलब लाइक वहाँ पे शिप पार्क होते हैं, जो मतलब शिप को क्या बोलते हैं मेरे उसको एग्जैक्ट डॉक डॉक हाँ।
डॉक।
तो वहाँ पे मैंने देखा था कि बहुत सारे लोकल लोग थे, वो बताते थे कि यहाँ पे कपल्स उस समुंदर में कूद जाते थे, सुसाइड कर लेते थे। तो बताते हैं कि उस समुंदर के पास उस डॉग के पास लोगों को कुछ ना कुछ दिखाई देता है और चिल्लाने की आवाज़ आती है और लोग वहाँ पे भटकते तक नहीं हैं। लेकिन वहाँ पे मैंने ऐसे साइन मुझे मिले थे, उनके एग्जिस्टेंस के मिले थे, बट वहाँ पे हम इंग्लिश में ही क्वेश्चन कर रहे थे क्योंकि इंग्लिश वहाँ पे थोड़ा सा मतलब बोल लेता है बंदा। लेकिन रशिया में प्रॉब्लम थी, लैंग्वेज बैरियर था, लेकिन थाईलैंड में मुझे आंसर मिले थे। अब मैं वही कह रहा हूँ, वो एक छोटी सी जगह थी, आप सोचो एक समुंदर है, साथ में वो एक डॉग सा बना हुआ है, साथ में शिप खड़े हुए हैं, लेकिन वहाँ रात में कोई जाने की हिम्मत नहीं करता।
हम्म।
लोगों को मतलब लोगों को ये लगता है कि वहाँ पे सिर्फ आत्माएं भटक रही हैं और सबसे ज़्यादा सुसाइडल केस है वहाँ के। और हमेशा भाई जेन्युइन लोकेशन पे गया हूँ, कोई ऐसी जगह नहीं है, हमेशा बताता हूँ। बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ भी मेरी वीडियोस देखते हैं, बहुत सारे क्रिकेटर भी मेरी वीडियोस देखते हैं, अप्रिशिएट करते हैं, तो मैं उन लोगों के लिए भी काम कर रहा हूँ भाई।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि मैं कोई चलता फिरता बंदा बोल रहा है कि अरे भैया वीडियो बना दो, नहीं। बहुत सारे क्रिकेटर हैं, बहुत सारे सेलिब्रिटीज़ हैं। एक साउथ के सेलिब्रिटी हैं, नाम नहीं बताऊंगा, उन, उन्होंने भी मुझे हैदराबाद बुलाया हुआ था, उनके घर पे भी मैंने इन्वेस्टिगेशन करी है। चार दिन मैं उनके यहाँ पे रुक के आया था।
अच्छा।
हाँ, और वहाँ पे मोस्टली सारे सेलिब्रिटीज़ का घर है। उन्होंने चार दिन, उनके मैनेजर ने मुझे बुलाया था, उन्होंने मेरे को बहुत अच्छा पे भी किया था इस चीज़ का। ही वांट के मैं उनके घर में चार पाँच दिन रुक के दिखाऊं। तो भाई मैं और मेरा एक फ्रेंड वहाँ पे पाँच दिन स्टे करके आया। ऑल्दो मैंने इन्वेस्टिगेशन भी करी, लेकिन वीडियोस नहीं बनाई।
वो घर खाली था, सिर्फ आप दो लोग थे।
पूरा खाली था, बहुत बड़ा मेंशन था वो।
क्या दिक्कत थी वहाँ?
भाई वहाँ पे उस सेलिब्रिटीज़ के रिलेटिव और उनकी जो वाइफ रुकती है, बताते हैं कि उनके रात को घर में आवाज़ें आती हैं और विंडोज़ खुली हुई दिखती हैं नेक्स्ट डे। और ये भी दिखता है कि जब जब वो रात को डिनर बना रहे होते हैं, एक ये चीज़ बहुत है, क्योंकि डिनर बनाते टाइम बता रहे थे कि मतलब उन्होंने मुझे बताया, मैंने देखा भी, वहाँ एक किचन है, किचन के सामने एक विंडो है, तो वो बताते हैं कि सामने हमें कोई ना कोई हमेशा खड़ा दिखता है, उनके किचन के बिल्कुल जस्ट जो सामने विंडो है, और वहाँ पे कोई ना कोई खड़ा दिखता है। तो भाई मैं पाँच दिन वहाँ पे रुक के आया था।
घर पूरा लैविश है, सब कुछ बढ़िया।
अरे भाई लैविश लग्जूरियस कुछ भी कह लो, कोई ऐसी इंडियन चीज़ भी नहीं है उस घर में। और उन्होंने मुझे बुलाया, वो भी किसी अपने अमेरिकन फ्रेंड के थ्रू मुझे कांटेक्ट किया, फिर उनके मैनेजर ने मुझे कांटेक्ट किया, मैं पाँच दिन वहाँ पे रुक के आया। और इससे ज़्यादा बड़ी बात नहीं बोलूँगा कि इंडिया में कोई ऐसा सिंगल पर्सन नहीं है जो सेलिब्रिटी को ना जानता हो, बच्चे से बच्चा और बुड्ढे से बुड्ढा।
पर वो आपने सॉल्व करा, क्या सीन है वो?
हाँ भाई वहाँ पे भाई मैं रुका, पाँच दिन रुका वहाँ पे, अपने तरीके से जो खुद को चीज़ें आती हैं करनी वो करी, और देखा मुझे कुछ लगा नहीं, तो मुझे लगा कि शायद उनका एक धोखा भी हो सकता है, और जो था वो हटा भी दिया था।
तो आपने वो ट्रीटमेंट किया मतलब वहाँ पे हवन वगैरह
कुछ था?
मतलब नेगेटिविटी तो ऑब्वियसली फील हो रही थी, लेकिन मुझे कुछ दिखा नहीं, क्योंकि मैं इतना स्पिरिचुअली स्ट्रांग हूँ तो मुझे ज़रूरी नहीं है दिखे।
कुछ?
हाँ।
अब सीधी सी बात है ना भाई, एक जैसे डॉग है और एक कैट है, तो भाई डॉग अगर कैट को डराएगा तो कैट भगेगी, लेकिन वहीं भाई एक सामने एलिफेंट हो गया, टाइगर हो गया, उसके पास डॉग जाएगा तो वो कैसे डरेगा। तो वही सेम पैटर्न आप मेरे ऊपर अप्लाई कर सकते हो और कह सकते हो कि भाई मेरे को डर नहीं लगा, नेगेटिविटी फील हुई थी।
तो आपने वो ठीक कर दी।
हाँ। फिर वहाँ वहाँ पे उनके लिए मैंने पूजा कराने के लिए यहाँ से आठ पंडित भेजे थे उनके मेंशन में।
अच्छा।
हाँ, दो दिन तक उन्होंने कंटिन्यू कई वो करी वो पूजा, फिर मैं गया था। फिर वो पूजा कराने के बाद वो घर ठीक हो गया और भाई अच्छे कांटेक्ट भी हैं, तो मतलब
आप कैसे रखते हो अपने आप को स्पिरिचुअली बढ़िया कि भाई
भाई तपस्या भी करते हैं, पूजा भी करते हैं। अब हम मैं एक ऐसा बंदा हूँ, आपको बताऊँ कि मैं गोवा में ना पार्टीज़ कर रहा था, अभी थलासा बहुत फेमस है, थलासा मैं कहीं भी जाता हूँ, मैं अपने फ्रेंड के साथ गया हूँ, मेरे अमेरिका और कनाडा से फ्रेंड आ रखे हैं, तो भाई सारे पार्टी कर रहे हैं और मैं हाथ में लेके ऐसे मंत्र पढ़ रहा हूँ। आप सोच सकते हो मैं क्लब के अंदर मंत्र पढ़ रहा हूँ आँख बंद करके। तो मैं मतलब कोशिश करता हूँ कि अपने आप को स्पिरिचुअली स्ट्रॉन्ग करता रहूँ। अब कई जगह ऐसी भी हैं, मतलब घर वाले भी बोलते हैं भाई रात को सोया क्यों नहीं, तो रात को वो भी करते हैं, क्योंकि भाई मुझे भी तो सेफ्टी अपनी लेनी पड़ेगी, ज़रूरी बहुत है, क्योंकि भाई बहुत ऐसी चीज़ों से डील किया है, ऐसी बहुत स्टोरीज़ हैं यार, मतलब अगर आप रियल एक्सपीरियंस कहो तो बहुत सारे हैं, और किया है भाई एक्सपीरियंस बहुत कुछ।
बहुत ज़रूरी है भाई आप।
भाई हो सकता है कि ये एक podcast कम पड़ जाए आपके एक्सपीरियंस को शेयर
पढ़ ही गया है, पढ़ ही गया है।
मेरे को लग रहा है ये बहुत बड़ा podcast
इसीलिए हम ये ऑडियंस को बताने का तरीका भाई पार्ट टू भी करेंगे हम।
करेंगे भाई, बिल्कुल जल्दी करते हैं।
तो भाई कमेंट कर दो अगर आपको पार्ट टू चाहिए चाहिए तो फिर हम पार्ट टू पक्का शूट करने वाले हैं।
हाँ।
और सागर भाई से कहते हैं भाई बहुत बहुत शुक्रिया आप आए अपना टाइम निकाला और अपने स्टोरीज और अपने एक्सपीरियंस शेयर किया हमारे साथ।
थैंक यू भाई, भाई उन्हें बुलाया, एक्सपीरियंस लिया, और मुझे ये लगता है कि ऐसे प्लेटफॉर्म पे मैं शायद सच ज़्यादा बोल पाता हूँ, इवन अपने चैनल पे भी सच नहीं बता पाता इतना जितना मैं इस।
अरे नहीं भाई, हमें तो बुलाना ही था।
ये जगह ऐसी है भाई यहाँ सच ही निकलता है लोग।
और भाई मेरे चैनल का नाम भी Sagar Tiwari और सच तिवारी है, लोग मेरे को सच तिवारी से टैग करते रहते हैं कि भाई ये बंदा सच बोल।
भाई अगर किसी ने भी भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा था भाई अभी जाके सब्सक्राइब कर दें, गोल बटन यहाँ पे आ रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है और भाई की लेटेस्ट वीडियो भी यहाँ पे दिख रही होगी, please go and check it out. और जनता से मैं कह दूँ भाई आप हमारे मर्चेंडाइज भी खरीद सकते हैं। आज हमने अपने खुद के मर्चेंडाइज पहनी हुई है, सेनर, भूत से डर नहीं लगता इंसान से लगता है, एवोल्यूशन, और भी बहुत सारे डिज़ाइन है, जाके ले लें।
एवोल्यूशन मतलब Horror podcast के जो फैंस हैं ऐसे आड़े टेढ़े डरावने डिजाइन आपको वहाँ मिल जाएंगे।
और भाई मैं भी अपने फैंस से बोलूँगा, मतलब मेरी तो फैमिली ही हो गई कि भाई भाई के चैनलों को देखो, सब्सक्राइब करो, और भाई ये जो भाई ऐसी टी शर्ट है ना, खरीद लो, ये खरीद लो यार, मेरा मेरा तो यही सब कुछ है।
<laughs>
भाई आप भी लेना क्योंकि साइट पे आप ये पहन के
वैसे भाई को हमें देनी चाहिए तो भाई आपके पास हम पहुंचाएंगे।
डन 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 भाई, आपकी टी शर्ट भाई पहन के जाऊंगा नेक्स्ट हॉन्टेड लोकेशन पे।
डन डन, हम आपको पहुंचाएंगे क्योंकि अभी हमारे थोड़े स्टॉक्स फ्रेश आ रहे हैं, नए डिज़ाइंस, तो हम आपके यहाँ ज़रूर भिजवाएंगे।
डन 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 भाई,
और हम मिलेंगे दोस्तों नए podcast के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय बजरंगबली,
ओके जी।
जय बजरंग।
जय बजरंग।
जय महादेव।
जय महादेव।